जो एचआर है वो पढ़ ही नहीं रहा आपका सीवी, वो एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम से आ रहा है। फिर मैंने एल्गोरिदम्स पढ़ने शुरू किए कि ये जॉब पोर्टल्स करते क्या हैं। एक रैंडम सीवी बनाते हैं, कुछ नहीं लिखते उसके अंदर, A B C D A B C D A B C D लिखते हैं और खाली कीवर्ड्स डालते हैं। You won't believe I got calls for for all the five opportunities. I love you के बाद अगर कोई सबसे पॉपुलर थ्री वर्ड सेंटेंस है तो वह है हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी। और हम इंडियंस के साथ प्रॉब्लम क्या है, हम रिएक्टिव लोग हैं, प्रोएक्टिव नहीं है। जब तक बायजू साहब ने डेकाकॉन नहीं बना दिया तब तक मैं पता ही नहीं चला कि अच्छा डेकाकॉन भी कोई वर्ड होता है, मेरे को तो पता ही नहीं था। अगर आप किसी को गुरु बना रहे हो, टीचर बना रहे हो, तो जैसे टीचर स्टूडेंट को परख लेता है, आप भी एक बार अपने गुरु को परख कर देखो। करियर दो साल पाँच साल का नहीं होता, करियर होता है कम से कम चालीस साल का। मैं जॉब की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं करियर की बात कर रहा हूँ। Once a mentor always a mentor.
क्या हाल है दोस्तों, स्वागत है आपका dostcast के अंदर। मेरा नाम है vinamre kasanaa. आज के हमारे गेस्ट का नाम है sudhanshu jain, जिन्होंने कंपनी बनाई Premium Learnings नाम की। उससे ज़्यादा ज़रूरी इस कॉन्वर्सेशन के अंदर हमने बात करी क्या क्या नुस्खे यूज़ करके आप resume के अंदर कीवर्ड्स डाल सकते हो और मनचाही जॉब ले सकते हो। जी हाँ, मैं मैं कोई अवैध क्रीम नहीं बेच रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ, ये हो सकता है, उन्होंने करके दिखाया। दूसरा, अगर आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हो, आप tier two tier three India से आते हो और आपको कॉन्फिडेंस नहीं होता, तो इंटरव्यूज कैसे क्रैक करने हैं, ठीक है। तीसरा ये कि आप किसी ना किसी तरह से किस तरह से अपस्किल कर सकते हो, IT वगैरह सीख सकते हो, बहुत कम कोडिंग या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जान के। तो इस तरह का बड़ा ही highly technical, empowering, motivational, amazing सारे एडजेक्टिव्स वाला podcast रिकॉर्ड करा Sudhanshu के साथ, वैल्यू के साथ भरा हुआ है। दिस इज स्पेशली ट्रू अगर आप एक जॉब सीकर हो, अगर आप जॉब से ट्रांजिशन करना चाहते हो, अगर आप करियर के बीच में हो, uh, आपको कॉन्फिडेंस की दिक्कत है और किस तरह से कॉर्पोरेट कल्चर के अंदर ढलना होता है, ये कुछ बातें करी Sudhanshu के साथ। The episode Sudhanshu Jain of Premium Learnings begins in 3 2 1। आपने एक ना लिंक्डइन पे पोस्ट डाल रखा था इनकम शेयरिंग मॉडल के बारे में, तो कि कैसे एडटेक स्टार्टअप्स लोगों को बोलते हैं कि आप मेरी और अपनी अपनी सैलरी शेयर कर दो बेस्ड ऑन जॉब्स।
हाँ हाँ। हम्म, हम्म,
मैंने सबसे पहले लैम्डा स्कूल का एक एक एशियन अमेरिकन लड़की आती थी, ऐड करती थी कि पहले आप ट्रेनिंग वगैरह करो, फिर उसके बाद जब आपकी Naukri लगेगी then you pay us, right.
हम्म,
ये मॉडल आपने देखा हुआ है, आपने कहा कि ये यूजुअली टिपिकली लोग खासकर India में इस पर थोड़ा स्कैम करने की कोशिश करते हैं, कुछ बताओगे इसके बारे में क्या सीन है?
अ, हमको बहुत सारे लोगों के फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं कि अ, क्योंकि एक छोटा सा ट्रस्ट बन गया है मार्केट में कि ये गलत सलाह नहीं देंगे, और वो ये सीधे पूछते हैं कि सर हमको, हमारे पास पैसे नहीं है, हमको ये ये कोर्स करना है, और कंपनी का नाम बताते हैं कि आप ये पता कर सकते हो क्या कि ये स्कैम तो नहीं। अब हमारे लिए ये क्योंकि हज़ारों में है कंपनी, और पिछले छः सात महीनों से ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, तो मेरी मेरी पर्सनल ओपिनियन ये है कि ये एक बहुत अच्छा मॉडल है और बहुत सारी कंपनीज, मैं कई कंपनीज को जानता भी हूँ पुणे में भी और आपके गुड़गांव में भी, जो बहुत अच्छा काम कर रही हैं, और ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो इनिशियली बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते।
हाँ। हाँ।
लेकिन अब ऐसे जगह लोग मतलब कंफ्यूज हो रहे हैं कि यार मैं ऐसा तो नहीं कि मैं बॉन्ड साइन करूँगा और मेरी कहीं और भी नौकरी लग गई तो मुझे इनको पैसा तो देना ही पड़ेगा।
हम्म।
एक ये माइंडसेट है। आ, तो ये आजकल मुझे देख देखने को मिल रहा है कुछ चार पाँच महीनों से और बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। मतलब if I can give you a number we have got more than three hundred calls like that. तो हमारे पास भी ये बताने को नहीं होता कि देखो यार how can we figure it out. तो मेरा तरीका क्या है किसी को भी जज करने का, वो ये है कि भाई अगर आप किसी को गुरु बना रहे हो, टीचर बना रहे हो, तो जैसे टीचर स्टूडेंट को परख लेता है, आप भी एक बार अपने गुरु को परख कर देखो। तो सारा गेम थोड़ा परखने का है और कोई आपको एक दिन दो दिन बना सकता है, लेकिन एक दो हफ्ते नहीं बना सकता। फिर वो अपना कलर ओरिजिनल दिखाएगा, या आप अगर गड़बड़ हो तो आप भी शायद ओरिजिनल कलर अपना दिखाओगे।
हम्म।
तो थोड़ा सा टाइम दो, जल्दी में मत रहो। ये आपके करियर का सवाल है और करियर दो साल पाँच साल का नहीं होता, करियर होता है कम से कम चालीस साल का। मैं जॉब की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं करियर की बात कर रहा हूँ। Once a mentor always a mentor. मेरे पंद्रह साल पहले जो मेंटर्स थे आज भी वो मेरे मेंटर्स हैं। आज भी मैं मैं सिर्फ उनसे एक मीटिंग करने बैंगलोर जाता हूँ और वापस आता हूँ, और उस एक मीटिंग में शायद मुझे इतना कुछ मिल जाता है कि मैं बिल्कुल भर जाता हूँ ऊपर तक नॉलेज से, विजडम से, जो मैं शायद पंद्रह किताबें पढ़ के भी नहीं गेन कर सकता था, वो शायद एक घंटे में मुझे मिल जाता है। तो टीचर सिर्फ टीचर नहीं होता, वो एक लंबे समय के लिए आपका मेंटोर होता है। तो इसको आलू प्याज मत समझो कि मैंने तुम्हें सौ रुपये दिए, तुम मुझे पचास रुपये की नौकरी दिलवा दो, ऐसा नहीं होता। और ये कॉमन ट्रेंड बन गया है और इसका मेन रीज़न है डर, फियर। और ये फियर कॉलेजेस में जाने के बाद आता है। मतलब आपका ऑडियंस बहुत अच्छे से इस चीज़ को रिलेट करेगा कि when they go to a college, for example I can talk about engineering, four year degree, right, कि आप एक कॉलेज में गए, फर्स्ट ईयर में आप सीनियर engineer होते हो, माइक्रोसॉफ्ट जाना है दोस्त, गूगल जाना है, दुनिया बदलनी है।
हम्म।
सेकेंड ईयर में लगता है नहीं यार माइक्रोसॉफ्ट तो नहीं जा पाएंगे, गूगल भी थोड़ा मुश्किल ही है, चलो एक काम करते हैं यूएस की कोई बड़ी कंपनी देखते हैं। थर्ड ईयर में आप कहते हो यार यूएस भी हो नहीं पाएगा, एक काम करते हैं बैंगलोर चलेंगे। फाइनल ईयर आते आते तक आपकी ये स्थिति बन जाती है यार कोई नौकरी दे दे बस किसी तरह, नहीं तो फिर घर वाले तो कह रहे हैं यूपीएससी की तैयारी कर लो।
engineering के बाद।
बाद भी बिल्कुल, क्योंकि आपका जो कॉन्फिडेंस का ग्राफ है वो ऐसा जाता है, होना उल्टा चाहिए, होना बिल्कुल अपोजिट चाहिए कि आप जैसे जैसे पढ़ते जा रहे हो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ते जाना चाहिए, क्योंकि आप ज्ञान से भर रहे हो।
हम्म। हम्म।
लेकिन I will not blame the education system, because in education system there are only two problem in India, specially professional education system.
कि एक तो एजुकेशन में प्रॉब्लम है और दूसरे सिस्टम में प्रॉब्लम है। <laughs> दो दो बहुत बड़े प्रॉब्लम है। तो और उसको फिक्स करने में टाइम लगेगा। तो आप बाहर की तरफ फिक्स करने की अपेक्षा आप अंदर की तरफ फिक्स कर लो, उस कॉन्फिडेंस को आपको जगाना पड़ेगा। तो बेटर ये है कि आप फर्स्ट ईयर में भी कोई अच्छा मेंटोर देख लो, और लोगों की कमी नहीं है, अच्छे मेंटोर्स की India में कमी नहीं है जिन्होंने खुद के दम पर बहुत कुछ अचीव किया हो। तो
पर आप ये भी नहीं मानते कि इंजीनियरिंग के अंदर अब हर इंसान अब भी अब भी इस वक्त भी इंजीनियर बन रहा है, तो there are far too many engineers and far less jobs. तो इंजीनियर्स अपने आपको डिफ्रेंशिएट कैसे ही करेंगे? जो आप बोल रहे हो ना, कॉन्फिडेंस वाली बात है कि अब अब लाखों करोड़ों की तादाद में इंजीनियर बन रहे हैं और जॉब्स बहुत कम हैं, तो वो वो क्या ही कर सकते हैं उसके अंदर?
हम्म बिल्कुल। आ, मेरा सोचना थोड़ा सा अलग है।
बताओ बताओ।
आ, मेरा थॉट ये है कि इंजीनियर्स बन तो रहे हैं, लेकिन वो इंजीनियरिंग की सिर्फ डिग्री ही हासिल कर रहे हैं,
हम्म
राइट। इंजीनियर बनना इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करना नहीं है। थॉट प्रोसेस आपकी ये होनी चाहिए कि when you are coming into engineering और एनी प्रोफेशनल डिग्री, आपको पहली बात तो उस चीज़ में मज़ा आना चाहिए। देखिए, आप और मैं ज़िंदगी भर लौकी की सब्ज़ी और रोटी खा के ज़िंदा रह सकते हैं, मरेंगे नहीं, लेकिन फिर पालक पनीर क्यों चाहिए?
हम्म
मज़ा आना चाहिए। तो मेरा ये ये सूत्र ही यही है, मैं क्यों पढ़ाता हूँ? मज़ा आना चाहिए। आप क्यों पढ़ रहे हो? मज़ा आना चाहिए। मज़े के लिए पढ़ो। और बिलीव मी, अगर आपको अपने काम में मज़ा आने लगेगा ना, तो money is a by product, वो अपने आप आएगा।
हम्म
रही बात आपके एजुकेशन के, इतने सारे इंजीनियर्स बन रहे हैं, मैं आपको एक दो टेक्नोलॉजीज़ का एक नंबर देता हूँ। क्लाउड कंप्यूटिंग में they say that in India in two up till 2023 they are at more than 2.2 million jobs.
हम्म।
2.2 million jobs, 22 लाख नौकरियां हैं।
तो हम थोड़ा डिफाइन कर सकते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग एग्जैक्टली क्या है लोगों के लिए?
लेकिन 22 लाख cloud computing is basically cloud and computing. So cloud is basically a cluster of network. एक बहुत सारे कंप्यूटर कहीं इंटरनेट पर हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं बहुत सारे अलग अलग रिक्वायरमेंट के लिए, मे बी स्टोरेज के लिए, मे बी कंप्यूटिंग के लिए, मे बी नेटवर्क के लिए, बहुत सारी चीज़ें।
ड्राइव, आई क्लाउड, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। हाँ।
तो उनका यूज़ करना ताकि हम हमारे क्लाइंट के लिए कुछ डेवलप कर सके। बहुत सारे एग्जाम्पल के तरह मैं समझा सकता हूँ। जैसे अगर आप स्टोरेज यूज़ करते हो, पहले पहले हम हार्ड डिस्क यूज़ करते थे, पेन ड्राइव अभी भी यूज़ करते हैं, बट देन ड्रॉप बॉक्स आ गया। Dropbox is a cloud based service, right, storage service. पहले हम वो लैन केबल लगा के कनेक्ट करते थे, फिर वी एम वेयर आ गया, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, नेटवर्किंग के लिए हम क्लाउड यूज़ करने लगे।
हम्म हम्म
अगर नाइनटीन नाइन्टीज़ में मुझे ईमेल भेजना होता कि चलो मैं vinamre के ऑफिस में एक ईमेलिंग सिस्टम सेटअप कर लेता हूँ, तो मुझे एक बड़ा सा विंडोज़ एन टी सर्वर लगाना होता और दस कंप्यूटर फिजिकल सर्वर, और हम सब आपस में ईमेल भेजते हैं।
हम्म फिजिकल सर्वर, हाँ। हम्म
लेकिन अभी हम सबके पास जीमेल है, हमें नहीं पता हमारा ईमेल कहाँ स्टोर होता है, somewhere there in some server around the globe, और हमको फ़र्क भी नहीं पड़ता, राइट। तो this is software as a service जो पहले हम इंस्टॉल करते थे, अब हम क्लाउड पर यूज़ करते हैं, राइट। अगर जो लोग कोडर्स हैं तो उनको कोड करने के लिए सर्वर्स की ज़रूरत पड़ती है, मे बी नेटबीन्स या टॉम कैट टाइप के सर्वर पहले इंस्टॉल करने पड़ते थे।
अब वो सब सर्वर आपको ऑनलाइन मिल जाते हैं, कुछ भी इंस्टॉल नहीं करना पड़ता।
हम्म।
तो ये है मैजिक क्लाउड का। तो अगर मैं एक छोटी सी टेक्नोलॉजी क्लाउड कंप्यूटिंग की भी बात करता हूँ तो इतनी नौकरियाँ हैं। अब सवाल ये उठता है कि नौकरियाँ हैं तो मिल क्यों नहीं रही? दैट इज़ द पॉइंट कि यार इंजीनियर्स खाली क्यों बैठे हैं? तो दो चीज़ें हैं सर, एक है एलिजिबिलिटी और एक है एम्प्लॉयबिलिटी, और इसके साथ एक मध्यम वर्गीय की एक सोच आती है, वो अनसर्टेनिटी। तीन ही प्रॉब्लम है नौकरियों में। एलिजिबिलिटी का मतलब है कि अगर मैं इस नौकरी के लिए अप्लाई करता हूँ तो ये लोग मुझे वापस जवाब भी देंगे कि नहीं देंगे। Am I eligible to do the job? For that you need a degree which most of the people have. Employability, वो एम्प्लॉयर सोचता है कि अगर मैंने इसको हायर किया तो ये मेरा काम कर पाएगा कि नहीं, मेरे प्रोजेक्ट में काम कर पाएगा कि नहीं। और अनसर्टेनिटी जो हम सब मिडिल क्लास लोगों के शायद ब्लड में भी है कि यार मैं इसमें जाऊं तो लंबे समय तक टिक पाऊंगा कि नहीं, अनसर्टेनिटी वो इंटरनल फैक्टर्स की वजह से ज़्यादा है।
हम्म।
एक्सटर्नल फैक्टर अब जैसे कोविड आ गया सर, फिर कोविड जैसा कुछ, मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं लोग, सर कोविड जैसा कुछ आ गया तो आप जो पढ़ाते हो वो चलेगा कि नहीं चलेगा, राइट। तो ये अनसर्टेनिटी रहेगी लोगों में, और इस अनसर्टेनिटी की वजह से लोग ट्राई ही नहीं करते कई बार। I know a lot of mechanical engineers who come to me जो अपनी खुद की साइकिल नहीं सुधार सकते, but they have post graduation in mechanical engineering.
Practically नहीं कुछ कर सकते हो,
कुछ नहीं आता, कुछ नहीं आता, मतलब they are eligible but they are not employable.
employable.
तो मैं कभी-कभी कहता हूँ कि देखिए नौकरी जो है ना वो शादी करने जैसा है, बिल्कुल एग्जैक्टली वही है। वहाँ पंडित जी होते हैं या एचआर होते हैं, ठीक है। लड़का या लड़की, मान लीजिए मैं अपनी सिस्टर के लिए या मैं अपने ब्रदर के लिए ब्राइड और ग्रूम ढूंढ रहा हूँ, तो मैं अब ज़रा बैकग्राउंड चेक करूँगा कि लड़का लड़की कितना कमाता है भाई, कैसा खानदान कैसा है, बायोडेटा में क्या लिखा है, मामा जी का नाम क्या है, घर परिवार कैसा है।
हम्म।
ये, ये नौकरी में भी होता है। आपको interview के लिए बुलाया जाता है, आप भी अरेंज मैरिज सेटअप की मैं बात कर रहा हूँ, और आप भी लड़के लड़की से परिवार से मिलने जाते हो, फिर वो आपसे बात करते हैं, आपका interview होता है। कभी-कभी एक से ज़्यादा interview होते हैं, एचआर interview होता है, टेक्निकल interview, अलग-अलग होते हैं।
हम्म।
और कई बार तो ये होता है कि आप शाहरुख खान हो लेकिन लड़की को सलमान पसंद है, तो लास्ट मोमेंट में आप रिजेक्ट हो जाते हो। तो कई बार जॉब सीकर्स को वो भी बुरा लगता है कि यार मैं कर तो बहुत अच्छा रहा हूँ, मेरा हो क्यों नहीं रहा है।
हम्म।
तो मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा यहाँ पर कि आपने जो डिग्री करी है वो आपकी एलिजिबिलिटी हो सकती है, आपको एम्प्लॉयबिलिटी की तरफ जाना है।
आपको एम्प्लॉयबल बनना है। आप अपने क्लाइंट के लिए कैसे वैल्यू क्रिएट कर सकते हैं। Value creation is the thing. अगर आप ये समझ गए कि हाँ वैल्यू क्रिएशन है मेरे, अगर आप समोसे की दुकान लगा रहे हो, आपको सिर्फ ये सोचना है कि मेरा कस्टमर कौन है, वो कैसे समोसे खाना पसंद करेगा, वो सोंठ की चटनी के साथ खाएगा कि हरी चटनी के साथ खाएगा, या फिर अगर मैं राजस्थान में रहता हूँ तो उसके ऊपर सेव भी डालेगा, राइट।
हम्म।
अगर आप अपनी क्लाइंट की वैल्यू समझ जाओगे, यू विल बिकम एम्प्लॉयबल, और जो ज़रूरत है अगर उसको आप पकड़ सको तो फिर लोग आपको ढूंढते हुए आएंगे, आपको नौकरी ढूंढने के लिए नहीं जाना पड़ेगा।
हम्म।
और
एम्प्लॉयबिलिटी की अगर हम बात करें जैसे, तो बहुत सारे लोग एलिजिबल हैं, आपने बताया एम्प्लॉयबल होने के लिए इस ए मिक्स कि आपका resume टिप टॉप होना चाहिए, आपका सूट अच्छा होना चाहिए, आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल विजिबल होनी चाहिए, जब आप किसी से मिलो और आपके ऊपर वो रेफरेंस चेक करें तो सब कुछ मिल जाए।
हम्म, बिल्कुल।
What are some of the factors?
देखिए, सबसे पहले तो इसको उसी एग्जाम्पल से अगर हम समझें कि अगर हम शादी के लिए लड़का या लड़की ढूंढ रहे हैं, जैसे मुझे किसी अपनी ब्रदर के लिए किसी लड़की से अगर, अ, शादी के लिए आगे बात करनी है, तो सबसे पहले उनका बायोडेटा, मतलब इंडियन सिस्टम में मंगाया जाता है।
Hmm
अभी मैं उनसे मिला नहीं हूँ, अभी सिर्फ बायोडेटा आया है। तो हर जॉब सीकर को, चाहे वो फ्रेशर हो, एक्सपीरियंस हो, ये समझना चाहिए कि आपसे पहले आपका resume जा रहा है, आप नहीं जा रहे, आपका resume जा रहा है।
hmm
और resume कहाँ पर जा रहा है? Resume जा रहा है एक एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम में। Hardly any HR reads more than 5 lines in your CV. It's very rude to say that, but that's my experience.
but it's true, इतनी सारी एप्लीकेशंस हैं। हाँ,
हाँ, सो दैट्स माई एक्सपीरियंस. तो कोई देखेगा नहीं। मैं आपको एक स्टोरी बोलता हूँ। मैं यूएस से लौटा था और 2011-12 की बात है, और I used to live in this city called as Palo Alto, जहाँ पर आपकी स्टैनफोर्ड, हाँ, फेसबुक का ऑफिस है सब।
हम्म, फेसबुक का ऑफिस है, सबका है, हाँ,
और मुझे लगा यार India जाएंगे और अब यूएस रिटर्न है, नई नौकरी ढूंढेंगे और हाँ काइंड ऑफ खुशी तो होती है, आप छोटे शहर के हो, पहली बार बाहर जाओ और तो लोग ज़रा ज़्यादा रिस्पेक्ट देंगे।
एनआरआई, हाँ,
तो मैंने एक सीवी बनाया नया, उसमें लिखा I worked for this client in Palo Alto for this much time. CV डाला पोर्टल में, जॉब पोर्टल में, और मेरी 23 आवर्स की फ़्लाइट थी। मैं आया सुबह 4 बजे India पहुंचा, सो सैन फ्रांसिस्को से मुंबई,
ट्वेंटी थ्री आवर्स की फ्लाइट थी। अच्छा, तो वो लेओवर नहीं था बीच में, डायरेक्ट फ्लाइट थी।
हाँ बीच में रुकते हैं, तो आया।
अच्छा अच्छा,
और when I woke up at 4 o'clock in the evening, I saw about 80 calls, 80 phone calls. मैं डर गया, मैं ये क्या है। मैंने एक एक करके जब लोगों को फ़ोन करना शुरू किया कि मैं नो हुज दिस, बोले hi I am calling from this this company, can you please let us know how much experience you have in Palo Alto? I was like, I was there for about these many months. बोले no no, not these many months, for this technology. I said what? बोले नहीं, पालो अल्टो एक टेक्नोलॉजी है, मैंने कहा मैडम जी मैं ये शहर में रहता था। बोले अच्छा अच्छा अच्छा, हमें लगा कि आप पालो ऑल्टो टेक्नोलॉजी में काम करते हैं क्योंकि ये कीवर्ड पालो ऑल्टो आपके सीवी में लिखा हुआ है। उस दिन मुझे समझ में आया कि ये तो मेरा सीवी पढ़ ही नहीं रहे, एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम एल्गोरिथम में मेरा सीवी घूम रहा है।
हाँ।
और देन आई रिसर्च की ये है क्या, Palo Alto network is one of the technologies, कुछ सिक्योरिटी का टूल है जो बहुत पॉपुलर था उस टाइम, और मुझे क्लू भी नहीं था कि ये क्या है। It is very much like कि अगर आप फरीदाबाद में रहते हैं, एक फरीदाबाद नाम की एक सुपर प्रीमियम स्किल निकल जाए
हम्म।
तो आपके फ़ोन कॉल भर जाएंगे, आपको इतने फ़ोन कॉल्स आएंगे कि हाँ भाई vinamre, फरीदाबाद में कितना एक्सपीरियंस है। आप बोलोगे मैं तो बचपन से रह रहा हूँ। बोले अरे नहीं रहना, राइट।
18 years experience, 19 years.
तो तब मुझे समझ में आया कि अरे ये तो बड़ा बड़ा अजीबोगरीब खेल है कि जो एचआर है उसको वो पढ़ ही नहीं रहा आपका सीवी, वो एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम से आ रहा है। फिर मैंने एल्गोरिदम्स पढ़ने शुरू किए कि ये जॉब पोर्टल्स करते क्या हैं। मैंने फिगर आउट कि Naukri.com का एल्गोरिथम क्या है। फिर मैंने एक छोटा सा गेम खेला। उस टाइम हमने नई नई थ्री इडियट्स देखी थी, तो आमिर खान ने एक बड़ी अच्छी सलाह दी थी कि बेटा स्कूल जाना है ना तो यूनिफॉर्म चाहिए, फीस नहीं चाहिए।
हाँ।
तो खुराफाती तो थे ही, दिमाग लगाया कि एक काम करते हैं, एक रैंडम सीवी बनाते हैं, कुछ नहीं लिखते उसके अंदर, A B C D A B C D A B C D लिखते हैं और खाली कीवर्ड्स डालते हैं ढूंढ के, और पांच जॉब्स पकड़े जिनके बारे में हमें कुछ नहीं आता था। देखो मैं एलिजिबिलिटी का एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि कोई आपको interview के लिए क्यों बुलाएगा। पांच जॉब्स पकड़े, उनके खाली कीवर्ड्स ढूंढ ढूंढ के भर दिए उसके अंदर कि एक जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ा, अच्छा ये चाहिए ये चाहिए, बीच बीच में बीच बीच में बीच बीच में, और पोस्ट कर दिया पांच अलग अलग प्रोफाइल्स बनाकर। You won't believe I got calls for for all the five opportunities.
और उसके अंदर रैंडम एबीसीडी लिखा हुआ है।
Random ABCD लिखा, कुछ नहीं लिखा उसमें, उसका कोई मीनिंग भी नहीं है, एंड इट्स अ हैक। और जब मैंने उनसे पूछा कि भाई have you read my CV, बोले no it's not even required, the keyword was there. तो जो लोग भी उसके बाद मुझसे कहते हैं कि मुझे सर interview के कॉल नहीं आ रहे हैं, तो मैं उन सबसे ये कहता हूँ तुम्हारा सीवी गलत है दोस्त, तुम अपना सीवी सही कर लो। कॉल लेकर आना is a different thing, call crack करना it's a different thing, right.
हाँ,
उसी तरह शादी के लिए लड़की देखने जाना इज अ डिफरेंट थिंग, सही में तुम्हारी उससे शादी हो जाना it's a different thing.
it's a different thing. तो मतलब अभी पर आप बता, बात बता रहे हो पहले की, अब तो कुछ ना कुछ सेफ गार्ड्स आ गए होंगे ना कि जिससे कि
बहुत ज़्यादा कुछ नहीं बदला
specially in large organisations.
In all organisations. मतलब आ, अगर आप मुझे एक एलियन स्किल दे दें आज की, Sudhanshu इसमें Naukri ला के बताओ, मैं दिखा दूंगा आपको उसका जॉब कॉल ला के, लेकिन उससे फ़ायदा क्या?
अब यूपीएससी अटेम्प्ट देने से कोई फ़ायदा नहीं है, यूपीएससी में सिलेक्ट होने से फ़ायदा है। No doubt it's a great exam जहां पर आप प्रिपेयर करके भी अपने आप को एक बेहतर इंसान बना लेते हैं। मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूं उन लोगों की जो यूपीएससी की प्रिपरेशन करने की भी हिम्मत पैदा करते हैं, राइट।
हाँ।
लेकिन अगर आप सिर्फ अटेम्प्ट देने की सोच रहे हैं और आपका थॉट प्रोसेस सिलेक्शन का नहीं है, इट्स अ माइंडसेट का गेम है, आउटकम ओरिएंटेड नहीं हो आप, तो कुछ फ़ायदा नहीं है उसका, राइट।
आउटकम ओरिएंटेड नहीं है आप। हाँ। हम्म।
तो आप ये सोचो कि भाई interview कॉल तो आ जाएगा, लेकिन बोलोगे क्या?
हम्म।
You need to crack that interview ना। पहला स्क्रीनिंग कॉल होगा। अब देखिए interview भी फेजेस में होता है, मैं उसको तीन पार्ट में ब्रेक करता हूँ interview को। पहले दस मिनट स्क्रीनिंग होते हैं। किस तरह के क्वेश्चन होते हैं? Tell me something about yourself, इस टेक्नोलॉजी पे काम किया है क्या, ये जानते हो क्या, ये टूल पे काम किया। बेसिकली जो आपके सीवी में लिखा है, वेरिफिकेशन, थोड़ा बहुत कम्युनिकेशन चेक करते हैं, जो जो दस मिनट में हो जाता है।
हम्म।
और मोस्टली वो टेलीफोनिक होता है, वो ऐसा व्यक्ति करता है जिसको एक्चुअली टेक्नोलॉजी नहीं आती।
हम्म। तो स्टैंडर्ड क्वेश्चंस लिखे होते हैं, पूछते रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
सेकंड लेवल जो होता है,
मैं एक एक मिनट आपको छोटा सा इंटरप्ट कर सकता हूँ। उस टाइम पे जब वो स्क्रीनिंग हो रही होती है तो जो रिक्रूटर होता है वो आपको आपकी टोन पे जज कर रहा होता है या कॉन्फिडेंस पे जज कर रहा होता है?
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, कॉन्फिडेंस भी एक पार्ट है, कॉन्फिडेंस भी एक पार्ट है।
ओके।
और आज की डेट में आ, मैं जो मैंने देख रहा हूँ लोगों को कि जो रिक्रूटर्स हैं, एम्प्लॉयर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस पर नहीं जा रहे, वो आपकी स्किल पर जा रहे हैं।
Okay.
Because there are many technical people who are very shy, they can't speak up, but skill wise they are brilliant and they want such people, right.
hmm.
आपको सच बोलना है, साफ साफ बोलना है, इंग्लिश हिंदी जो भी आप बोल रहे हो वो शुद्ध होनी चाहिए भाषा सामने वाले को, because you are hired for a client facing role. ये बात आपको समझनी है कि आपका क्लाइंट कौन है। अगर मैं समोसे की दुकान लगाऊंगा करोल बाग में तो मैं पंजाबी सीख के आऊँगा साहब, तब तो चलेगी दुकान। ये समझना पड़ेगा आपको। तो इंग्लिश सीख के आइए क्योंकि आपका क्लाइंट अंग्रेज है।
हम्म। अगर आपका क्लाइंट अंग्रेज है तो हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और मोस्टली IT industry में आपका क्लाइंट अंग्रेज ही होगा, because the mode of communication is English. तो मैं बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज करता हूँ स्टूडेंट्स को कि भाई हम सब छोटे छोटे शहरों से आए हैं, मोस्टली लोग, मैं भी बहुत छोटे शहर से आया हूँ। तो जब नए नए आए थे तो एक्सेंट ही नहीं समझ में आता था। तो मेरा पहला जो जॉब था तो ग्राउंड फ्लोर में बीपीओ था, फर्स्ट फ्लोर में हमारा ऑफिस था। तो वहाँ मैं देखता था यार इतनी अच्छी इंग्लिश के कैसे बोल लेते, कई बार समझ ही नहीं आता था। तो मैं लोगों से पूछता था ये आपने कहाँ से सीखी इंग्लिश? दिस टू सीखी, हम तो बचपन से ही बोल रहे हैं। I was like कि यार इंग्लिश मीडियम स्कूल में तो मैं भी पढ़ा हूँ, तो मैं क्यों नहीं सीख पाया? अब हमारे यहाँ इंग्लिश भी हिंदी में पढ़ाई जाती है, तो हमें इंग्लिश बुक पढ़ना मतलब गंदी बात। Can you imagine, English book पढ़ना मतलब गंदी बात होती है।
हाँ।
हम उस मेंटेलिटी से आए। तो जब मैं पहली बार आया तो मेरे <laughs> टीम लीड ने मुझसे कहा कि Sudhanshu, our client is Irish, so it's not just about English, it's about the accent as well, so you need to learn it.
Irish accent समझना सीखो।
उस लेवल तक की इंग्लिश, ताकि तुम भी जो बोलो वो भी समझे।
तो एक महीने बड़े मेहनत से गुजरे, किताबें पढ़ी जो कभी नहीं पढ़ी थी। मतलब first novel I read was in my first job, मजबूरी थी, पढ़ना पड़ा।
कौन सी नॉवल पढ़ी है आपने?
द विंसी कोड, हाँ, डैन ब्राउन का नॉवल।
अच्छा।
तो फिर मज़ा आने लगा कि अरे यार ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, किसी ने बताई नहीं हमारे स्कूलों में ये सब पढ़ना। तो वो धीरे धीरे वो शुरू हुआ। तो बहुत सारी चीज़ें लाइफ में एक्सीडेंटल होती गई और अच्छे लोग मिलते गए। तो मैं, हमारे भी जो टारगेट ऑडियंस होते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, उनको मैं बोलता हूँ देखो यार अच्छे लोगों को ढूंढो और उनको पकड़ लो, राइट। आप उनको पकड़ लोगे ना तो वो अच्छे लोग क्या है, आप उनसे सीखो ना सीखो, मतलब वो आपको सिखाएं ना सिखाएं, आपको उनसे सीखना है। Most of the good teachers will not teach you directly. Most of my mentors have not taught me like कि ये पांच चीज़ें करो Sudhanshu, इससे तुम्हारा भला हो जाएगा।
hmm. हम्म।
आप उनको एब्जॉर्व करो, आप उनको देखो वो क्या कर रहे हैं, उनने अपनी जर्नी में क्या किया है, और ट्राई टू रेप्लिकेट देम। और मैं तो ब-, बड़ी एक लेमन सी चीज़ बोलता हूँ यार, कुछ नहीं करो तो नकल ही कर लो उनकी, कि उनके डायलॉग पकड़ो, अपनी भाषा में बनाओ, धीरे धीरे आप इवॉल्व हो जाओगे। क्योंकि India में हम सब सर्वाइव ही कर रहे हैं, बचपन से फर्स्ट क्लास, क्लास में फर्स्ट आना है, उसकी सर्वाइव, सर्वाइवल में लगे, पास होना है उसकी सर्वाइवल कर रहे हैं, स्कूल में आए कि सबकी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन रहे हैं, हमें भी बनाना है, बात कैसे करें, हमें तो बात ही नहीं करती आती। तो वो भी एक, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है India में। Date, lack of dating culture is the big problem for lack of communication skills.
I agree 100%।
बिल्कुल, अगर हमारे यहाँ अच्छा एक डेटिंग कल्चर हो India में, तो हमारे नौजवानों की कम्युनिकेशन स्किल नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाएगी।
हम्म। हम्म, क्योंकि उस टाइम पे आपको किसी और जेंडर को जाके कोट करना है, बात करनी है, स्पॉन्टेनिटी, स्पॉन्टेनिटी होती है, सब कुछ होती है ना।
अननोन और इम्प्रेस करना है।
हंड्रेड परसेंट। आप इससे पहले बात कर रहे थे स्क्रीनिंग के बाद नेक्स्ट क्या वो सीरीज क्या होते हैं interview के अंदर?
नेक्स्ट राउंड होता है कि आपको आता क्या है, आपका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस कितना है। उसमें आपसे पूछा जाता है आपके स्किल के बारे में, आपको सिनेरियोज दिए जाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेबिलिटी आपकी चेक की जाती है।
हम्म।
ये सबसे लंबा फेज होता है, ये करीब बीस मिनट चलता है, बीस से पच्चीस मिनट। उसमें आपसे पूछा जाएगा can you explain, if this is the problem can you solve it. आपसे कंपैरेटिव एनालिसिस कराया जाता है कि what is the difference between this and this, तो आप उस तरीके से सोच सकते हो क्या। जब आप वो क्वालिफाई करते हो और आप थर्ड फेज में पहुंचते हो तो वो होता है एक्सपर्टाइज का फेज। आप किसी भी interview में जाइए, बहुत सारे लोग टेक्निकल interview देते हैं, वो लास्ट में आपसे पूछते हैं okay what are the best practices you have followed to implement this.
हम्म।
आप कितने बड़े एक्सपर्ट हो, मतलब आपको आता है करते, लेकिन क्या आप बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। तो आप फिर उस लेवल पर बात करते हो कि these are the best practices which I have followed और, uh, I can implement in this, these are my learnings basically.
हम्म।
और फाइनली वो आपसे पूछते हैं okay I am done from my side, do you have any questions for me. तब एक्चुअली जज होता है कि आपका विजन क्या है, आपकी सोच क्या होती है। तो आप ये भी पूछ सकते हो कि सर आपका सैटरडे वर्किंग तो नहीं होता सर, और आप ये भी पूछ सकते हो कि सर मुझे अगले पाँच सालों में आर्किटेक्ट बनना है और आप ऑलरेडी आर्किटेक्ट हो, आप मुझे पाँच पॉइंट्स बताइए जिससे मेरी जर्नी और बेटर हो जाए।
हम्म। और मोस्ट लोग कतराते हैं ना ये चीज़ पूछने से कि अपने जब वो रिक्रूटर या इंटरव्यूअर पूछता है do you have any questions for me, typically लोगों का रिस्पॉन्स होता है no thank you so much.
hmm, हाँ बिल्कुल,
पर वो वाला कॉन्फिडेंस लोगों के अंदर आता नहीं है कि हम उल्टा क्वेश्चन कर पाएँ कि आप बताओ।
करना ही चाहिए, करना ही चाहिए, वो मौका नहीं छोड़ना चाहिए। एक बहुत अच्छा आपसे बड़ा कोई व्यक्ति है ज्ञान में, हुनर में, जिस जैसा आप बनना चाहते हो मोस्ट ऑफ द टाइम्स, तो आप उस मौके को छोड़ो मत। मतलब मुझे तो कई बड़े लोग फ्लाइट में मिल जाते हैं, कई लोग ट्रेन में मिल जाते हैं, मैं बिल्कुल मौके नहीं छोड़ता, क्योंकि अगर हो सकता है एक अच्छी सलाह आपकी लाइफ बदल दे।
हम्म।
तो ऐसी बहुत सारी सलाह मुझे मिली लोगों से और उसका फ़ायदा मैंने लिया। और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी वही बोलता हूँ कि ज़रूर जहाँ मौका मिले ज्ञान बटोरने का, बटोरो।
आपने इंटरव्यूज़ के बारे में अच्छी तरह बताया, आपने आपको क्लियरली आप लोगों को हेल्प भी करते हो इंटरव्यूज़ के लिए प्रिपेयर करने के लिए। मैंने अक्सर देखा है जब लोग बहुत ही अत-, अ-, अतरंगे रोल से एकदम डिफरेंट करियर में स्विच करते हैं, वो टिपिकली हार्ड होता है। उसके लिए आप कभी सर्च करो how to transition to a brand new career, बहुत तरह की एडवाइस टिप्स आती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब फॉर एग्जांपल अभी तक मैंने दो तीन साल में राइटर था, या मैं दो तीन साल मैंने एग्रीकल्चर में डिग्री करी है, कुछ करा है, and all of a sudden अब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को डेवलपर बनना है या मेरे को आईटी सेक्टर के अंदर जाना है, और मैं engineer नहीं हूँ, मेरा कोई एक्सpe-, अ, मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे coding नहीं आती, लैंग्वेज नहीं आती, तो मैं वो वाला जस्टिफाई कैसे करूँ किसी एम्प्लॉयर को कि I am a brand new person but you should still hire me.
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Okay, उसमें बहुत सारी पॉइंट्स हैं, मैं एक दो पॉइंट्स आपको बोलता हूँ। जैसे सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपको स्किल्ड होना चाहिए, पॉइंट वन, वो डेफिनेटली तीन चार महीने की जर्नी है। दूसरी चीज़, आपके पास प्रूफ होने चाहिए, proof which are universally acceptable by your target audience. जैसे मैं अगर एग्जांपल दूं कि अगर मुझे आईटी इंडस्ट्री में जाना है तो मेरे पास कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ सर्टिफिकेशंस ऐसे होने चाहिए जो आईटी इंडस्ट्री में यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल हैं, पॉइंट वन। पॉइंट टू, आपने कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स किए होने चाहिए। अब सवाल ये कि सर हमको Naukri नहीं दोगे तो हम प्रोजेक्ट कैसे करेंगे? आप जहाँ पर भी सीखने जाइए, ये कोशिश कीजिए कि वो आपको प्रोजेक्ट ड्रिवन स्टडी करा रहा है कि नहीं, क्योंकि पढ़ाते तो सब हैं। अगर आप प्रोजेक्ट ड्रिवन स्टडी करोगे या प्रोजेक्ट इंक्यूबेशन प्रोग्राम्स होते हैं बहुत सारे कि वो केस स्टडी प्रोजेक्ट्स बेसिस पे करते हैं कि हाँ भाई अगर आप मार्केटिंग सीख रहे हो ना तो चलो मैं एक चाय की दुकान खोल रहा हूँ, उसकी मार्केटिंग करके दिखाओ।
Hmm
बहुत सारे बी स्कूल्स में होता है, करके दिखाओ, एक्चुअली दिखा, सेल कर, सेलिंग, सेल सीख रहे हो तो सेल करके दिखाओ, राइट।
hmm करेक्ट.
वो केस स्टडी है, छोटा छोटा सा पार्ट है। तो अगर आप वैसे सीखोगे तो एक तो आपकी जर्नी फास्ट हो जाएगी, दूसरी चीज़ आपके पास बताने के लिए कोई प्रूफ है, आपसे, आपका उससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है।
Hmm
एक और पॉइंट है इसमें कि क्योंकि अब India बहुत फास्ट पेस से ग्रो हो रहा है, तो इतनी सारे क्रॉस स्किल्ड लोगों की ज़रूरत है। क्रॉस स्किल्ड व्हेन आई से, मैं आपको एग्जांपल देके बोलता हूँ, one of my students has done D pharma in pharmacy sector. तो डी फार्मा वाले लोग डॉक्टर लगा सकते हैं। He is doctor his name and he came to me कि सर हमारी ये वाली डिग्री पुणे यूनिवर्सिटी में इनवैलिड हो गई है,
आपकी पढ़ी हुई चीज़ is no longer valid.
इनवैलिड हो गई है, तो मैं क्या करूं? पहली बात तो मेरे नाम के आगे डॉक्टर लगा है और अब मुझे डर लग रहा है, तो कुछ हो जाएगा क्या सर मेरा? सवाल यही होता है, मेरा कुछ हो जाएगा क्या? तो I told him कि तुम्हारे लिए सबसे बेस्ट एम्प्लॉयर वो होगा जो जिसके क्लाइंट फार्मेसी से आते हो, जिसको ये टेक्नोलॉजी की ज़रूरत हो जो हम पढ़ाते हैं। तो you are a combination of functional plus technical expert. और एग्जैक्टली यही हुआ, एग्जैक्टली। और वक्त थोड़ा लगा, पाँच छः महीने लगे, क्योंकि आप दूसरी दुनिया से आते हो, यहाँ आते हो, वो पेशेंस चाहिए धीरे। आप एकदम से आप सोचोगे कि आपको मैट्रिक्स टाइप एक रेड वाली कैप्सूल दे दे मॉर्फियस की, ये लो नहीं हो ये खाओ और अगले दिन से शुरू हो जाओ, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा।
हाँ।
बहुत सारी ऐसी गोलियां बिक रही हैं मार्केट में, मगर ऐसा होगा नहीं। तो उन्होंने वो ट्रांजिशन किया और fortunately he landed up in the first company who was dealing with pharmacy clients, और वहाँ उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। दो ढाई साल में ही became a team leader. Now he is in Germany and he is doing wonders, amazing. There is one guy who was doing delivery in Uber Eats. Graduation हुआ था लेकिन कोविड की वजह से तकलीफ, उबर ईट्स में एक साल से डिलीवरी कर रहे हैं। मतलब कॉन्फिडेंस तो ख़त्म ही हो चुका था कि सर मेरे पास पैसे भी नहीं, मैं क्या करूं, मैं कैसे पढ़ूंगा सर, मेरा मेंटल स्टेट ही नहीं है। मैं अपना घर चलाने के लिए उबर ईट्स की डिलीवरी करता हूँ, मेरे को पच्चीस रुपये मिलते हैं डिलीवरी से, अब बताओ मैं क्या करूँ। सेम थिंग कि क्या करूँ वो तो ठीक है, वो तो मैं बता दूंगा। देखो डॉक्टर के पास जाते हो तुम इलाज कराने, डॉक्टर दवाई लिखने लिख के देता है। अब जब तक वो दवाई खाओगे नहीं ना, तब तक वो बीमारी ठीक नहीं होगी। अब प्रॉब्लम हो रही है लोगों के साथ कि बहुत सारे लोगों के साथ सेम चैलेंज है, वो अलग अलग डॉक्टर्स के पास जा रहे हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, मेंटर्स हैं, सब उनको सलाह दे रहे हैं, दवाई लिख के दे रहा है डॉक्टर अलग अलग, आपने सबकी दवाई इकट्ठी कर ली और आप खा नहीं रहे,
हम्म।
और ख़तरनाक आप सबकी दवाई खा रहे हो, दैट इज़ वेरी डेंजरस।
हम्म।
तो चैलेंज ये है लोगों के साथ कि भाई आपको जो बताया जा रहा है आप उसको थोड़े पेशेंस के साथ थोड़े समय तक फॉलो करो। तो इन ये भी सिलेक्ट हो गए चार महीने के अंदर, he got placed. There was one lady who is from biotechnology, वो आए मेरे पास कि अपने फैमिली के साथ आए कि सर मेरे साथ ऐसा है कि मैं तो बायोलॉजी पढ़ के आई हूँ, कोई दूर दूर तक मैथ्स का कोई रिश्ता नहीं, और दस साल हो गए सर, छोटे छोड़े हुए पढ़ाई लिखाई, बच्ची है छोटी, अब कुछ हो सकता है क्या? मैंने कहा मैडम जी हमारा ऑफिस थर्ड फ्लोर में है और उस टाइम लिफ्ट भी नहीं थी। मैंने कहा पहले तो आप तीन फ्लोर चढ़ के आए हो ना, ये एक बहुत बड़ा मोटिवेशन है, मतलब आप पढ़ तो लोगे।
हम्म।
She got placed in the first company. एक और एग्जाम्पल बोलता हूँ।
After a ten year gap in a career, जो कि अनहर्ड ऑफ है।
yes, बिल्कुल बिल्कुल भाई, कोई आपको ढूंढ भी तो रहा है, आप किसी को ढूंढ रहे हो, कोई आपको ढूंढ भी तो रहा है, तो आपको सिर्फ अपनी पहचान बता देनी है दुनिया को कि देखो मैं यहाँ हूँ, एंड that is eligibility.
हाँ। हाँ।
अपना सीवी सही बनाओ तो लोग तुम तक भी तो पहुंचेंगे, right. There was one person जिसको तुतलाने की प्रॉब्लम है, तल हम त्या तले हम बोलते हैं तो लोध हमारे ऊपर हंसते हैं तल।
हाँ।
हिज फादर कॉल्ड मी कि इनका कुछ हो सकता है क्या सर? अब ये तो अलग ही लेवल की प्रॉब्लम है। आप क्लाइंट फेसिंग रोल की बात कर रहे हो तो
क्लियर कम्युनिकेशन तो ज़रूरत होते हैं।
क्लियर कम्युनिकेशन, अब ये तो प्रॉब्लम है। सेम सलाह कि भाई तुम अगर इस पैटर्न को फॉलो करोगे, और मैं सबको बोलता हूँ थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आप एक महीने में कुछ चमत्कार की उम्मीद करेंगे नहीं होगा, there are things going on.
हम्म। Your career is not a Blinkit delivery.
बिल्कुल बिल्कुल, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एंड मैं जितने भी एग्जाम्पल बोल रहा हूँ वो सब बहुत अच्छा कर रहे हैं, मिलते हैं, अब उनमें से कई ट्रेनर्स बन चुके हैं, स्पीकर्स बन चुके हैं, बोलते हैं, तो बड़ा गर्व होता है कि हाँ यार कम से कम ये चीज़ तो एक अच्छी की हमने अपने लाइफ। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, आप किधर से भी आए हो, किधर भी जाना चाहते हो। एक चीज़ ज़रूर मैं बोलता हूँ कि अगर आपका एजुकेशन बैकग्राउंड प्लेन आर्ट्स का है तो फिर आप या तो एमबीए करो या एमसीए करो, ऐसा कुछ प्लान करो। आर्ट्स के बाद आप सीधे IT में आने के चाहोगे तो बहुत कम एम्प्लॉयर्स हैं जो आपको हायर करते हैं।
करेक्ट. मैं
ये एक चैलेंज है, बाकी किसी डिग्री के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं।
मैं ये बात खुद आपको अटेस्ट कर सकता हूँ। मैंने कॉमर्स करी थी इलेवन ट्वेल्थ में, और उसके बाद एडवर्टाइजिंग में डिग्री करी, फिर मैं इस काम के अंदर आ गया। तो यू नो कॉमर्स से एडवर्टाइजिंग, फिर मीडिया कम्युनिकेशंस, तो वो क्लियर पाथ है एक।
बिल्कुल।
अगर अब मैं बोलूँ मेरे को स्टार्टअप के अंदर काम करना है एज अ डेवलपर, पॉसिबल ही नहीं है। मुझे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का प नहीं पता, और मैं अब ज़बरदस्ती जाके अगर आप सीखूंगा तो मैं कर सकता हूँ, but it's just like a unusually long journey, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। Um, उससे आते हैं एक चीज़ के ऊपर कि मैं इस सेल्स फोर्स को स्टडी कर रहा था, क्योंकि मेरे को पता लगा कि आप प्राइमरीली लोगों को सेल्स फोर्स में एजुकेशन देते हो। पहले मेरे को लगता था कि सेल्स फोर्स सेल्समैन के लिए होता है, अगेन आइडिया नहीं है क्या है।
<laughs>
तो मैंने और स्टडी करा, फिर पता लगा कि <clears throat> पहली डिस्टिंक्शन ये है कि सब लोगों को पता है सैस बेस्ड स्टार्टअप्स क्या होते हैं, स्पॉटिफाई, यूट्यूब प्रीमियम, आप कुछ भी लेते हो जिसके अंदर आप पहले तो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेते थे, हमेशा के लिए हो जाता था। अब आप उसका monthly you know auto debit करके पैसे देते हो, सत्ताईस रुपये, सत्ताईस सौ रुपये जितने भी हैं। तो ऐसे पी ए एस क्या होता है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं।
Basically PaaS is a Platform as a service. एक तीन मॉड्यूल्स होते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग के, infrastructure as a service, platform as a service, software as a service. Infrastructure as a service मतलब समझ लो आपने वो उठा के उसको क्लाउड में रख दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर को उठा के क्लाउड में रख दिया, एक स्टोरेज डिवाइस उठाई उसको क्लाउड में रख दी, वो ड्रॉप बॉक्स बन गया। सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, आपने विंडोज एनटी सर्वर को उठा के रख दिया तो वो जीमेल बन गया, जीमेल इन द क्लाउड, सिर्फ ब्राउजर से आप कर लो।
हम्म।
Platform as a service is a platform on the cloud, जहां पर आपको सॉफ्टवेयर डेवलप, एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए कोई बड़ा भारी सॉफ्टवेयर अपने लैपटॉप में नहीं डालना, आपको सिर्फ ब्राउज़र से वो प्लेटफॉर्म ओपन करना है और वहाँ पर आप जाकर अपना एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हो, डिप्लॉय कर सकते हो, इवन सेल भी कर सकते हो।
हम्म।
तो it's like a complete ecosystem.
हम्म।
तो वो एज अ डेवलपर के लिए भी बहुत सस्ता पड़ता है, एक एम्प्लॉयर के लिए भी बहुत सस्ता पड़ता है और इवन बायर के लिए भी बहुत सस्ता पड़ता है। It's a very cost effective solution. तो पूरी दुनिया इस तरफ जा रही है कि there are lot of platforms which are evolving, like Google App Engine हो गया या माइक्रोसॉफ्ट एज्योर हो गया, या इवन सेल्स फोर्स का जो uh, है फोर्स डॉट कॉम वो हो गया। So they are evolving very well and it is doing wonders for the ecosystem.
इसके अंदर exactly like what is it require to become competent on this? और ज़्यादा अगर फॉर एग्जांपल मैं हूँ, चलो मेरा एक podcast है, वो है, इसके यूज़ केसेस क्या क्या हो सकते हैं? मतलब अगर आप इस प्लेटफॉर्म पे आए हो और आप सीख रहे हो और इस पर डेवलप करना, कोई ऐप बनाना, आप किस किस तरह की चीज़ें बना सकते हो इस पर?
आप बेसिकली इंटरप्राइज एप्लीकेशंस बनाते हो। प्राइमरीली जो सेल्स फोर्स का ओवरऑल थॉट प्रोसेस है वो ये है कि it's an enterprise application development software तो नहीं बोलते उसको, right? It's a tool, it's a technology. Enterprise application मतलब कोई भी टेक्नोलॉजी, कोई भी कंपनी अगर आप चला रहे हो तो उसको चलाने के लिए आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट होंगे आपके कंपनी में। एक एचआर डिपार्टमेंट होगा, फाइनेंस डिपार्टमेंट होगा, लॉजिस्टिक्स होगा, लीगल होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होगा।
हम्म।
तो वो अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए भी आपको सॉफ्टवेयर्स लगेंगे। लीगल डिपार्टमेंट की उनकी प्रोसेसेस अलग होती हैं।
गूगल ड्राइव पे नहीं कर सकते सारा काम, गूगल ड्राइव, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे?
वो तो डेटा स्टोरेज है, आपको ऑटोमेशन भी तो करना पड़ेगा।
ओके।
मैं एक एग्जांपल आपको बोलता हूँ। जैसे मान लीजिए एक कंपनी है, वो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क बेचती है, ठीक है, और उनको पूरी दुनिया उनसे खरीद रही है।
हम्म।
अब उनका प्रोडक्ट ऐसा है जिसमें बहुत सारी सिक्योरिटी इन्वॉल्व है, इवन उसमें गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व है, उसमें आर्मी ऑफिशियल्स तक के डेटा है। तो उनको अपना क्लाइंट ऑनबोर्ड करने के लिए भी एक प्रोसेस चाहिए, वो हर किसी को क्लाइंट नहीं बना सकते, राइट?
हम्म।
तो इसका एक प्रोसेस होना चाहिए। अब ज़रूरी नहीं कि आप वहाँ फॉर्म भर दो तो आपको मेल आ जाए और हो गया, कोई वहाँ बैठा हो मेल करने के लिए। तो आप इस पूरी प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकते हो। मैं एक छोटा सा अगर आपको एग्जांपल दूं, जैसे आप वोडाफोन का कुछ यूज़ करते हैं, मान लीजिए आप ब्रॉडबैंड यूज़ करते हैं, लेट्स से, आपका एकदम ब्रॉडबैंड बंद हो गया, आप फ़ोन करते हैं कहाँ?
हम्म।
कॉल सेंटर कि हेलो ये लाल बत्ती जल रही है, क्या करूँ इसका, राइट।
करेक्ट।
अब वहाँ से जो मैडम फ़ोन उठाती हैं वो ये बोलती हैं अच्छा सर आप कहाँ से बोल रहे हैं? बोले मैं तो फरीदाबाद से बोल रहा हूँ। ओके सर, और वो आपकी चार डिटेल्स पूछती हैं। फिर आपके बारे में उनको पता चलता है ये तो प्रीमियम क्लाइंट है यार, ये तो बहुत कंज्यूम करता है डेटा। अब उनका एक सर्विस लेवल एग्रीमेंट होता है कि प्रीमियम क्लाइंट है तो इसका प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व करो, तो वो आपका एक केस बनाती हैं डिटेल्स लिख के और वो दे देती हैं आपको, ठीक है, और सेव कर देती हैं।
हम्म। केस नंबर और दे देती हैं, हाँ। हम्म।
अब वो मैडम जो गुड़गांव में बैठी है उनको नहीं पता फरीदाबाद में कौन है जो ये प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। ऑटोमेटिकली वो केस एक क्यू को असाइन होता है, एक ग्रुप ऑफ पीपल को असाइन होता है जो इस पर काम करेगी। उसमें भी एक मैनेजर देखता है अच्छा ये एक कोई केस आया फरीदाबाद का, अभी टीम में कौन खाली बैठा है, अच्छा ये बैठा है, इसको असाइन कर दो। वो देखेगा, उसको असाइन होगी रिक्वेस्ट, वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व करेगा और उसको मार्क एज कंप्लीटेड करेगा। फिर वो रिक्वेस्ट दूसरे के पास जाएगी, आपको फ़ोन करेगा, हाँ सर आपका देख रहा हूँ ग्रीन लाइट जल रही है क्या? बोले हाँ सर जल रही है, थैंक यू वेरी मच। तो आपका केस क्लोज कर दें? हाँ कर दो, done. This is one support process I talked about.
Okay.
इसमें बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेट हो गई। आप अमेजोन डॉट कॉम में कुछ खरीदते हो या कुछ भी आप पकड़ लो, कोई भी ई कॉमर्स, आप जब बुक करते हो ऑर्डर तो एक मेल आता है, टेक्स्ट आता है, आप कोई ह्यूमन बीइंग थोड़ी ना भेज रहा होगा वो, there is a system involve.
हम्म। हम्म।
वैसे ही मेल एक सेलर, सेलर के पास जाता होगा, सेलर वहाँ से आपका पैकेज बुक करता है, कुरियर वाले को देता है, फिर आपको एक मेल आता है, your order has been dispatched. इस तरह ये पूरी प्रोसेस आप तक आती है। तो ये अमेजोन के पास भी तो ट्रैक है, कौन सा सेलर जो है वो किसके ऑर्डर कितने ज़्यादा वापस आ रहे हैं, वो रिव्यू, ये पूरा सिस्टम है, राइट।
हम्म।
तो ये आपका सेल्स का सिस्टम हो गया।
ये व्हाट्सएप पे नहीं कर रहे कि पैकेज निकला ही नहीं निकला।
हाँ, तो ये ऑटोमेशन का जो गेम है ना, जहाँ भी आपको स्केल, स्केलिंग की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ ऑटोमेशन की ज़रूरत पड़ेगी, और आप जितना ऑटोमेट करेंगे उतना बड़े बनेंगे, एज सिंपल एज दैट।
हाँ
तो जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं, almost 98% of the Fortune 500 companies uses this technology Salesforce to automate some और द अदर वे। मतलब मैंने तो इतने सारे अब केस स्टडीज़ के पढ़ लिए हैं कि अगर आप चाइना में हैं, और ये ऑन देयर वेबसाइट है, और पिज़्ज़ा हट के सामने से अगर निकलते हैं आप तो आप पॉपअप आता है हाँ, कि पाँच मिनट में एक पे एक फ्री।
वो तो हाँ ऐड तो आ ही जाते हैं उसके। हाँ
तो आप क्या करोगे, आजू बाजू देखोगे पिज़्ज़ा हट, राइट, कैसे आया, वो आपको ट्रैक कर रहे हैं बेसिकली।
हम्म।
तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जहाँ पर आप sales, marketing, collaboration, partner onboarding, deal management, बहुत कुछ डेवलप कर सकते हो, और बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी बनी हुई हैं, तो आपको थोड़ा सा उसमें पॉलिशिंग करके क्लाइंट के लिए रेडी करना होता है। अब जैसे अगर मैं बात करूं कि रीबॉक, एडिडास और नाइकी, तीन कंपनियां हैं, बनाती क्या हैं, स्पोर्ट्स गुड्स, मोर और लेस एक ही जैसी चीज़ें, लेकिन उनका सेल्स प्रोसेस अलग-अलग होता होगा, उनका डिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस अलग-अलग होत-, होता होगा, और तीनों यूज़ करती हैं ये।
हम्म। करेक्ट।
तो जो भी इन जिन जहाँ से भी ये डेवलप करवा रहे हैं अपना टूल, तो वो क्या करेंगे, उनके प्रोसेस के बेसिस पे इसको प्लस माइनस कुछ करेंगे, थोड़ा बहुत घटाना जोड़ना करेंगे और डेवलप करके देंगे, मेंटेन करेंगे। अच्छी बात यह है कि ये एक बड़ा कॉस्ट इफेक्टिव टूल है, मगर बहुत सस्ता नहीं है। मतलब आपका जो क्लाइंट है वो पैसे वाला है,
हम्म।
तो पैसे वाला क्लाइंट होगा तो पैसे ज़्यादा मिलेंगे। तो मैं हर किसी को बोलता हूँ अपने लेक्चर्स में भी, कॉलेजेस में भी हम जाते हैं मोटिवेशन लेक्चर्स के लिए, कि देखो अगर बेचना ही है ना तो जूते मत बेचो यार, हीरे बेचो, क्योंकि कस्टमर तुम्हारा पैसे वाला है।
आप वॉल्यूम्स वाले गेम में बिलीव नहीं करते, हाई टिकट प्राइस।
नहीं नहीं, वॉल्यूम्स तक पहुंचने के लिए भी पैसा लगता है। मैं एक इंडिविजुअल एंटिटी की बात कर रहा हूँ, एक व्यक्ति ढेर सारे कितने जूते बेच लेगा। मैं यहाँ पर इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ, मैं कंपनी की बात नहीं कर रहा। अगर कोई स्टूडेंट बैठा है, वो कहेगा सर मैं क्या बेचूं कि मैं पैसा वाला बच जाऊँ। ऐसी चीज़ बेचो जिस जिससे तुमको आउटकम ज़्यादा मिले, जिसकी डिमांड ज़्यादा हो, जो प्रीमियम हो।
हम्म।
प्रीमियम की डेफिनेशन क्या है? डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम, डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम।
करेक्ट।
एक बड़ा बुरा एग्जाम्पल मैं देता हूँ, मुझे एग्जाम्पल देना भी नहीं चाहिए। Remdesivir, the drug which was sold in Covid times, तीन हज़ार की ड्रग तीस हज़ार में भी बिकी, तीन लाख में भी बिकी।
hmm. Correct।
What was the requirement? Demand इतनी ज़्यादा थी, सप्लाई बिल्कुल कम थी, बिल्कुल सुप्रीमली प्रीमियम बन गई वो।
हम्म।
आप भी कोई ऐसी चीज़ पकड़ो ना जो सुप्रीमली प्रीमियम हो।
इनफैक्ट आप सुप्रीम का नाम ले रहे हो, एक बहुत बड़ा स्ट्रीट वेयर ब्रांड है सुप्रीम, जिसका पूरा काम यही है कि वो एक बार ड्रॉप करते हैं और एक अबसर्ड प्राइस पे बेचते हैं। उनका सप्लायर ये रूपा है India का, उस पर अपना ठप्पा लगाते हैं खाली वो, और वो इतने अबसर्ड प्राइस पे बेचते हैं, बट क्योंकि लोगों के अंदर एक स्टेटस सिग्नल बन गया है, लोग खरीदते हैं। एज अपोज टू जो आप बोल रहे हो, अगर साबुन की कोई डिमांड नहीं है तो आप you know साबुन बेचना शुरू करोगे, आप कोई पैसे नहीं कमाओगे। बट ये भी कैसे फिगर आउट करें लोग कि यार कौन से कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं या IT वाली चीज़ें हैं जिसके अंदर हाई डिमांड है, और फिर वो हाई, हाँ।
इसके लिए इसके लिए भी मेरे पास एक बहुत अच्छा तरीका है, वही आमिर खान वाला, कि ड्रेस चाहिए स्कूल जाने के लिए। और एक तरह का हैक है, बहुत पहले मैंने ट्राई किया था जब मैं college से पास आउट हुआ था, क्योंकि छोटे शहरों के आप होते हैं, आपके पास पैसे होते नहीं, कोई बताने वाला होता नहीं। मैंने किया, मैं आपके ऑडियंस को भी बोलता हूँ कि क्या करो, ये सोचो आप कोई पांच स्किल्स ढूंढो कि भाई मैं ये पांच में से कोई एक सीखूंगा तो मेरा भला हो जा हो जाएगा। छः महीने लगेंगे शायद सीखने के लिए, मे बी।
हम्म।
आपका छः महीने बाद का जो वर्जन है, आपका जो नॉलेज है, उसमें आपका सीवी कैसा होगा, आपका प्रोफेशनल बायोडेटा कैसा होगा, वो बनाओ। पांच अलग अलग स्किल के बनाओ, जो भी सीखना चाहते हो, पांच अलग अलग प्रोफाइल बनाओ, डाल दो।
हम्म।
नंबर अलग अलग होने चाहिए, फ़ोन नंबर, इतना इतना खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है।
हम्म।
और चेक करो पंद्रह दिन में किसके कॉल सबसे ज़्यादा आते हैं। इससे प्रैक्टिकल अप्रोच नहीं है।
मतलब फ्यूचर सीवी बना दो।
फ्यूचर सीवी बनाओ। देखो आज पता करना है कि छः महीने बाद मैं क्या होऊंगा, इससे सस्ता तरीका कोई है ही नहीं, राइट। मतलब सिंपल है ये, it's a basic hack, right, क्रेजी है क्या, तो ये करके देखो।
हाँ हाँ क्रेजी आ गए हाँ।
और मैं अपने बहुत स्टूडेंट्स को बोलता हूँ देखो इसमें कोई पैसा नहीं लग रहा है यार, बीस रुपए की सिम आती है, एक बार रिचार्ज करा लो, दोस्तों के नंबर डाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, एटलीस्ट तुम्हारे मन को शांति हो जाएगी कि यार छः महीने बाद में जाऊँगा तो नौकरी मिलेगी भाई, ऐसा नहीं।
हाँ।
तो वो डर निकालना बहुत ज़रूरी है। और हम इंडियंस के साथ प्रॉब्लम क्या है सर कि हम रिएक्टिव लोग हैं, प्रोएक्टिव नहीं है। जब तक सचिन तेंदुलकर ने डबल सेंचुरी नहीं मारी तब तक हमें पता ही नहीं था वनडे में डबल सेंचुरी मारी जा सकती है। उसके बाद एक साल में चार लोगों ने मार ली। जब तक बायजू साहब ने डेकाकॉन नहीं बना दिया तब तक हमें पता ही नहीं चला कि अच्छा डेकाकॉन भी कोई वर्ड होता है, मेरे को तो पता ही नहीं था।
हाँ। क्या होता है? मेरे को तो यूनिकॉर्न तक पता है।
हाँ, तो वो मतलब दस यूनिकॉर्न बराबर काइंड ऑफ, हाँ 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 काइंड ऑफ।
अच्छा सौ बिलियन।
तो, तो इतना बड़ा कुछ कर लिया, तो अब हमारे लिए तो यही लोग सचिन तेंदुलकर हैं कि हाँ एक ने करके दिखा दिया, आप भी कर सकते हो।
हम्म।
और एक बड़ा मज़ेदार सा फैक्ट है कि हम पूरे इंडियंस, हम सब लोग आजकल एड्स वगैरह देख रहे हैं, लोग पढ़ा रहे हैं, एक भी फॉरेन कंपनी नहीं है सर, सब इंडियंस हैं।
हम्म।
कभी कोई सोच के देखे कि दुनिया को नहीं लगता होगा कि आईफोन बेच रहे हैं तो कोई India वालों को पढ़ा के भी देखें। India वालों को पढ़ाना आसान नहीं है, क्योंकि उस इंटेलेक्ट को मैच करना, उस पावरफुल माइंडसेट को मैच करना ही पॉसिबल नहीं है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी में चले जाओ, मोस्टली टॉपर्स आपको इंडियंस दिखेंगे, राइट।
हम्म करेक्ट।
मैं बहुत सारे देशों में गया हूँ, बहुत सारे देशों में मैंने काम किया है, और पहले मेरा एक ऐसा माइंडसेट था कि अंग्रेज है मतलब क्लाइंट है मतलब ये तो हमसे तो बेटर हो गई, बट ये मेरा मिथ टूट गया कि यार सब जगह ऊपर तो जो लोग बैठे हो तो सभी इंडियंस हैं।
हम्म।
और ऐसे कई लोग हैं जो आपका podcast अभी देख रहे हैं।
हम्म।
तो मेरा काम कई जगह पढ़ाने का होता नहीं है, मेरा काम सिर्फ जगाने का होता है। तो मैं कई बार अपने सेशन में बोलता भी हूँ कि भाई मेरा काम जामवंत जैसा है कि मैं आपको सिर्फ बताता हूँ कि देखो एक छलांग में पहुँच जाओगे।
हम्म।
कई लोग जग जाते हैं और फिर वो वो कर जाते हैं जो उनके पूरे खानदान में किसी ने नहीं सोचा होता। There are many students of mine who have developed companies, they are doing very good, they are making much much more money than me, and I am so proud. मतलब उनसे मिल के दिल बाग बाग हो जाता है कि चलो कमाल की चीज़ हुई।
टीचिंग तो एक ऐसा प्रोफेशन है जो बहुत लोग मानते हैं थैंकलेस है, लेकिन जो उसके अंदर आपको शायद सेटिस्फैक्शन फील होती होगी वो प्राइसलेस होती है।
आप अब आप बोल रहे थे आप बहुत सारी कंट्रीज़ में गए हो, तो इन कंट्रीज़ के अंदर आप प्रोफेशनली गए, आपने कोई specific work culture differences note करे क्या? आपने अगर आईटी इंडस्ट्री के जॉब्स कंपेयर करें तो वहाँ कुछ फ़र्क देखा? मतलब आप कौन सी कौन सी कंट्रीज़ गए और आपने वहाँ पे रफली वर्क कल्चर वगैरह में क्या देखा जो यहाँ से अलग है थोड़ा?
ओके, तो मैं दो ही रीजन्स की बात करूँगा, जैसे primarily American and European, right. तो वहाँ पर एक चीज़ जो मुझे समझ में आई, people are very professional, right. Professional in the sense कि आठ घंटे नौकरी करनी है तो आठ घंटे ही करनी है।
करेक्ट।
स्लॉगिंग, जैसे आप India में आईटी इंडस्ट्री में देखो लोग ग्यारह ग्यारह बजे तक कॉल ले रहे होते हैं, यूएस में लोग नहीं लेते। अब ये some people are workaholic, so I am not going to that direction, but कई लोगों का ये सोचना है कि यार ग्यारह बजे तक का कॉल तो है ही, तो क्यों ना तीन घंटे मज़े कर लिए जाएं यार। ये कल्चर आपको वहाँ नहीं मिलेगा। They want to work eight hours a day, eight hours में सब कुछ करना है, they mean those eight hours, उसमें वो जान लगा देंगे और फिर बाद में उनको फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म।
तो आप अगर उस आठ घंटे को जस्टिफाई कर दो ना अच्छे से, और सारा गेम ही आठ घंटे का है, आप आठ घंटे पढ़ लो आप दुनिया बदल दोगे, आप आठ घंटे नौकरी कर लो आप अपना करियर बदल दोगे, आप करो तो।
हम आधा अधूरा करते हैं, वो बिना अनफोकस्ड वर्क करते हैं।
हाँ हाँ हाँ। दूसरी चीज़, उनके कल्चर और हमारे कल्चर में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है कि उनके ऊपर डिपेंडेंसीज नहीं होती, तो वो ज़्यादा फ्री होते हैं। मतलब ये बहुत सारे लोग अफेंड हो सकते हैं मेरे स्टेटमेंट से कि उस उनके कल्चर में ना उनको पेरेंट्स को देखना है ना उनके बच्चों को देखना है। बहुत मैं बहुत सोच समझ के स्टेटमेंट बोल रहा हूँ। उनको ना पेरेंट्स को देखना है ना बच्चों को देखना है एक उम्र के बाद। तो they are totally free to live their life, to grow in their professional career, upwards downwards whatever. India में ये दोनों चीज़ें आपके ऊपर होती हैं, जो कि अच्छी बात है। हमारा कल्चर वैसा है कि आपको अपने पेरेंट्स की भी टेक केयर करनी है, अपने बच्चों को भी ता ज़िंदगी साथ में रखना है। तो वो एक डबल प्रेशर होता है दोनों तरफ का, और उसके साथ हमें ये करना है और ग्यारह बजे का कॉल भी लेना है।
हम्म।
तो ये चैलेंजेस हैं। तो उसमें कोप अप कर पाना और बैलेंस बिठा पाना वो हम कर पा रहे हैं क्योंकि हम कुछ अलग हैं लोग उस दुनिया से। और बहुत सारे लोगों को उस चीज़ का कॉन्फिडेंस ही नहीं कि यार हम ये भी कर सकते हैं। तो जब आप बाहर जाते हो, और मैं हर किसी को कहता हूँ कि आप कभी ना कभी अगर India से बाहर नहीं जा पा रहे हो तो यार एक बार ज़रूर दिल्ली आओ, एक बार ज़रूर मुंबई जाओ, चेन्नई जाओ, बैंगलोर जाओ, मेट्रोज में जाओ, और ना तीन चार महीने रह के आओ, खाली देखो लोगों को।
मेट्रोज में जाओ India के, हाँ।
मतलब छोटी सी छोटी चीज़ें। मुंबई में I learn first thing which I learn कि यहाँ हो सकता है लोग कपड़े फटे हुए पहने लेकिन प्रेस करे हुए होते हैं, नीट एंड क्लीन। सुबह छः बजे मतलब छः बजे, छः पाँच की लोकल मतलब छः पाँच की लोकल, फिर छः छः नहीं होगा उसका।
तो वो प्रोफेशनलिज्म, वो पंक्चुअलिटी, क्योंकि मैं बहुत छोटे शहर से आता हूँ तो शायद मैं नहीं सीख पाया, मैं दूसरों को ब्लेम नहीं करूँगा, शायद मैं नहीं सीख पाया।
हम्म।
तो ये मैंने इन लोगों से देख देख के सीखी यार ये बड़ा आदमी ऐसे ही बड़ा नहीं है।
मैं मुंबई में जब भी कैलेंडर इनवाइट भेजता था कभी कोई लेट नहीं हुआ आज तक। मैं मतलब मेरे को मेरे को कैलेंडरिंग और टाइम, मैं बाहर भी रहा बॉस्टन में चार साल, वहाँ थोड़ा बहुत आया कैलेंडरिंग, लेकिन ट्रू टाइम मैनेजमेंट और पंक्चुअलिटी मुंबई से आई। मतलब आठ बजे का अगर podcast से कुछ बुक है तो वो सेवन फिफ्टी एट पर दरवाजे पे आ जाते हैं। दिल्ली में ऐसा नहीं है, दिल्ली में बिल्कुल ऐसा नहीं है। दिल्ली में यार आधे घंटे लेट हो जाएंगे, देख लेंगे।
एक और चीज़ जो मैंने बहुत बड़े लोगों से सीखी, जो अंग्रेज़ या कह लो आप वहाँ के फॉरेनर से, मैं आपको एग्जैक्ट इंसिडेंट बोलता हूँ। मैं क्लाइंट के लिए काम कर रहा था, सीटीओ उनका India आया है, पुणे में हम वेस्टर्न में थे और वहाँ बातचीत चल रही थी। तो मैं मेरा मुझे पहले दिन ही सिखाया गया था मेरी कंपनी में कि on time is always late, so always come before time.
हाँ, आज आप बिफोर टाइम आए।
तो उसमें फ़ायदा क्या होता है वो भी बोलता हूँ मैं, क्योंकि सब बड़े लोग ना बिफोर टाइम आते हैं, आप भी बिफोर टाइम आए।
हम्म
तो वो जो दस मिनट हमें मिल गए ना बात करने के, उसका उससे जो मेरी लर्निंग हुई और इंटरेक्शन हुआ, उसका बेनिफिट मुझे बहुत होगा, आगे भी होगा। तो आप किसी भी बड़े आदमी की मीटिंग में जा रहे हो, पहले जाओ। मैं वहाँ पहले पहुँच गया और नॉट टू बी सरप्राइजिंग कोई नहीं आया था, क्योंकि मुझे तो सिर्फ उस व्यक्ति के साथ पंद्रह मिनट बैठने थे कि मैं कैसे क्या बात कर लूँ।
हम्म
तो मैंने उससे सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछा कि hi, I am just a junior engineer here and I came here just to ask one question that I was I'm very curious that all the big shots in US are all of them Indians. All of them are Indians, but none of them have worked in India. And he was like, कि ये क्या पूछ रहा है? And then he told me कि you are too young to ask this question. तो इतने में मेरे टीम लीड आ गए, उन्होंने बोला कि ये क्या पूछ रहा है सर? बोले ये पूछ रहा है कि ये सब बड़े बड़े लोग, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट हो, गूगल हो, और ये सब इंडियंस हैं, लेकिन इनमें से कोई किसी ने India में काम नहीं किया कभी।
हम्म
We are very proud to say they are Indians, none of them, none of them have worked in India,
That's actually so true.
right?
यार नडेला, पिचाई, सब लोग कहाँ कहाँ कर रहे हैं?
सब पढ़ के गए लेकिन काम उधर किया।
हाँ।
तो ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है? तो उसने मुझे बोला कि Sudhanshu, you are too young to ask this question, but let me tell you couple of things which you should follow in your life. First is always raise your standards. Every day raise your standards in a positive way. आप कल जैसे थे आज उससे बेटर बनो, एक परसेंट बन जाओ, पॉइंट जीरो जीरो वन परसेंट बन जाओ। वो लोग वहां जाके वो कर पाए।
हम्म
दूसरी चीज, try to appreciate the work the moment it has to be appreciated. Don't wait for one year. अगर तुम्हारा एम्प्लॉय अच्छा काम कर रहा है तो उसके मॉडरेशन, जब उसका प्रमोशन होना है तब वेट मत करो कि मैं तब उसकी तारीफ करूंगा, उसकी तारीफ अभी करो।
ये हैबिट जो है वो यहाँ मिसिंग दिखती है, तो वो तुम सीखो, राइट। और अपने प्रोमिसेस मत ब्रेक करो यार, कभी कभी मत करो, प्रोफेशनल प्रोमिसेस कभी मत ब्रेक करो, खास तौर पर क्लाइंट से, कि always under promise and over deliver.
Correct,
अगर इतना प्रॉमिस कर रहे हो ना तो इतना डिलीवर करके दो, उनने सोचा ना हो इतना कुछ करो। उस एक पंद्रह मिनट की मीटिंग ने मेरी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर दिया कि अब मैं कभी भी कुछ सोचता हूँ प्रोफेशनली तो पहले मैं चीज़ ये सोचता हूँ, now that guy is working with Elon Musk, it's amazing, right. So ये सारी चीज़ें जो है कभी कभी वक्त से पहले पहुंच जाओ तो बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है। मिल गई, काम आ रही है, तो मैं अपने स्टूडेंट्स को भी सिखाता हूँ कि on time is always late, always come before time.
make sense. As far as the IT sector is concerned in India and abroad, क्या ये ओवरली कंपेरेटिव है कि यहाँ पे सब लोगों के लिए जॉब्स हैं? एंड अगर कोई बंदा चाह रहा है कि वो ट्रांजिशन करे या बंदी चाह रही है वो ट्रांजिशन करे आईटी सेक्टर के अंदर, बेसिक आपने वो बता दिया था एम्प्लॉयबिलिटी, एलिजिबिलिटी, राइट, और थोड़ी जो उनके अंदर अनसर्टनिटी होती है। बट Sudhanshu जी, मैंने ये देखा कि बहुत सारे लोग सर्टिफिकेशन वगैरह करते हैं, गूगल का अपना डिजिटल मार्केटिंग सर्टिफिकेशन है, ये सब लोग लिंक्डइन पे लगा तो देते हैं, but that does that actually translate to a job?
ये फिर वही बात हो गई एलिजिबिलिटी और एम्प्लॉयबिलिटी की। कोई भी पीस ऑफ पेपर आपको एलिजिबल बना सकता है, एम्प्लॉयबिलिटी आपकी स्किल और प्रैक्टिस डिसाइड करेगी।
Okay,
It is very much like कि मैं कौन सा सर्टिफिकेशन कर लूँ बैटिंग का कि मैं विराट कोहली बन जाऊँ। It's not possible. तुमको दस पंद्रह साल वो पिच पे दिन रात सुबह से शाम तक खेलना पड़ेगा, तब तुम विराट कोहली बनोगे। उसके साथ एक लक फैक्टर भी इन्वॉल्व है। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि जो चीज़ आपके हाथ में है वो तो कर लो, इतनी इतनी ताकत झोंक दो अपनी प्रैक्टिस में कि आप एक सर्टेन लेवल पर पहुंच जाओ। और आप अगर एक सर्टेन लेवल पर पहुंच जाओगे तो डेफिनेटली लोग आपको ढूंढते हुए आ जाएंगे।
hmm
One of my online mentor जिनको मैं देखता हूँ, और अश्नीर ग्रोवर साहब आपने भी देखा होगा, वो बड़ी कड़वी बातें कहते हैं कई बार, लेकिन बिल्कुल सही कहते हैं कि सबसे बड़ा पेन पॉइंट एक एंटरप्रेन्योर के लिए क्या है, अच्छे लोगों को ढूंढना।
hmm
वरना ड्रीम इलेवन में टीम तो सभी बना लेते हैं, ये बोला है उन्होंने। <laughs> It was so surprising, but सच में, सच में मतलब इतना अच्छे लोग, हर कोई अच्छे लोग ढूंढ रहा है। अबाउट नाइन्टी टू कंपनीज हमसे हायर करती हैं, और वो हर कोई बोलता है यार तू ये सौ लोग डेढ़ सौ लोग भेज रहा है, बता देना यार इसमें से दस लोग अच्छे वाले तेरे हिसाब से कर।
खुद ही खुद ही।
वो बोलते हैं तू बता देना भाई। मैंने कहा नहीं सर ये नहीं करते हम, आप सबको बराबर मौका दो, क्योंकि आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस अलग है।
हम्म
किसी को शाहरुख से शादी करनी, किसी को सलमान से करनी, तो ये सब अलग अलग है। हो सकता है मुझे ऋतिक रोशन पसंद हो तो मैं आपको ऋतिक की लिस्ट दे दूंगा, तो वो गड़बड़ हो जाएगी।
हम्म
तो मैं कभी उसमें फिल्ट्रेशन नहीं करता। तो एम्प्लॉयर सबको एक जैसा ट्रीट करते हैं। तो सिर्फ एक कागज़ को ये समझना कि भाई मैं ये डिग्री कर ली मैंने, ये पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया मैंने, हमारे जो बैचेस होते हैं there are people who are coming from various countries normally six to seven countries के लोग होते हैं। Even people from Pakistan are coming post graduate right किसी और चीज़ से पढ़ के आए। तो मैं हमेशा हर किसी को बोलता हूँ, देखो, आप इतनी जल्दी जज मत करो अपने करियर को। पहले आओ, पहले पढ़ो।
हम्म।
हफ़्ता दस दिन पढ़ के देखो पहले, तुमको मज़ा आ रहा है क्या? और सारा गेम इस मज़े के अराउंड है। मुझे तो मज़ा आ रहा है पढ़ाने में तो मैं पढ़ाऊँगा। और जब तक मज़ा आ रहा है पढ़ लो मुझसे। या मेरे सारे टीचर्स जो भी हैं, सबको मज़ा आता है पढ़ाने में। तुमको मज़ा आना चाहिए, वरना ये जो जर्नी है ना, इसको आप जी नहीं पाओगे अच्छे से। क्योंकि और कई बार क्या होता है कि कई लोग बहुत टैलेंटेड होते हैं और उनको किसी और काम में लगा दिया जाता है। जैसे मिसगाइडेड हो गए लोग कि यार इंजीनियरिंग करनी है, चलो मैकेनिकल पिक कर लेते हैं, क्योंकि भाई ने मैकेनिकल किया है। चलो एक काम करते हैं, हम एमबीए कर लेते हैं क्योंकि सिस्टर ने एमबीए किया है। हमारे इंडियन सिस्टम में तो ये होता है, जो भाई बहन गाइडेंस देंगे वो पहले। तो they are much more talented and doing something very मतलब मिनिमलिस्टिक कोई काम की चीज़ नहीं कर रहे होते हैं। तो मैं उनको बोलता हूँ, तुम हो स्पाइडरमैन लेकिन तुम सिर्फ़ जाले साफ़ करने का काम कर रहे हो। तो ये काम मत करो। तुम्हारे पास इतने इतने सुपर पावर्स हैं यूटिलाइज देम तो उसको कैसे जगाना है उन पावर्स को, वो प्रैक्टिस से होगा और वक्त लगेगा।
हाँ।
वो कहते हैं ना, धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए और माली सींचे सौ घड़े, ऋतु आए फल होए। तो वो धीरे धीरे होगा। तो ओवरनाइट चमत्कार नहीं होगा। और अगर ऐसा कुछ कोई करवा रहा है तो मुझे भी बताओ, मैं हायर कर लूँगा ऐसे लोगों
हाँ। जिस इंसान को बिल्कुल ही नौसिखिया और उसको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आती या कोडिंग नहीं आती, तो वो सीखने में क्या क्या ऑब्स्ट्रक्शंस आ सकते हैं?
हम्म, हम्म,
क्योंकि आपका कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड है, मैं आपके लिंक में देखा था, आपका फुल है, मेरा बिल्कुल नहीं है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो मेरे को जावा सी वाले वर्ड्स अच्छे लगते हैं देखने में, पर मैं कुछ कर नहीं सकता।
बिल्कुल।
तो do I still have a chance of getting a job?
Everybody have a chance. एक कॉमन क्वेश्चन लोग पूछते हैं, सर हम कर पाएँगे कि नहीं, आप बताओ, मतलब अलग अलग बैकग्राउंड से। तो देखिए, ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, one two three four five six. हो सकता है फिफ्थ स्टेप में आप एलिजिबल हो जाओ, स्किल्ड हो जाओ जॉब के लिए, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि आप अभी थर्ड स्टेप पे खड़े हो, फर्स्ट में खड़े हो कि माइनस ट्वेंटी पे खड़े हो। हर कोई अलग अलग है और हर किसी को पता है कि वो कहाँ खड़ा है। तो मैं हर किसी को बोलता हूँ कि आप अगर जर्नी शुरू कर रहे हो ना, तो कम से कम आप माइनस ट्वेंटी से ज़ीरो तक तो आ जाओ। आप ज़ीरो पे हो तो बहुत सारे कंपनीज हैं, बहुत सारे टीचर्स हैं।
प्रैक्टिकली क्या लगेगा, what does that take?
Basically you need to develop your problem solving ability. Problem solving ability. अब उसको शुरुआत कैसे कर सकते हो? आप अपने लिए 20 दिन 25 दिन का समय निकालो और कोई भी एक ऑनलाइन फ्री कोर्स पकड़ो, बेसिक लैंग्वेजेस सीख लो, आप चाहो सी प्लस प्लस सीख लो, आप कोर जावा सीख लो, यूट्यूब भरा पड़ा है, ज़्यादा लोगों के पास नहीं जाना है आपको, एक एक दो दो, एक को ही पकड़ना है प्राइमरी, किसी एक को पकड़िए, एक महीने तक पढ़ के देखिए मज़ा आ रहा है क्या, सीख पा रहे हो क्या, वो जो सिखाया उसको इम्प्लीमेंट कर पा रहे हो क्या। थियोरेटिकली पढ़ने से कुछ नहीं होता। जैसे मैंने आपको बोला मैकेनिकल इंजीनियर्स ऐसे हैं जो साइकिल के ऊपर किताब लिख देंगे लेकिन अपनी खुद की साइकिल नहीं सुधार सकते।
हम्म।
तो आपको ये डिसाइड करना है कि यार मैं इससे पढ़ रहा हूँ, मुझे समझ में भी आ रहा है और इसको पढ़ के मैं साइकिल भी सुधार पा रहा हूँ, अब मुझे सीखना है कि कार कैसे सुधारते हैं, क्योंकि पैसा तो कार में मिलेगा। फिर आप ढूंढो मेंटर्स को। और हम तो वो भी करने की कोशिश करते हैं कि एक काम करो, पहले पाँच छः दिन आ जाओ, पढ़ो, नहीं मजा आए मत करो। ज़रूरी नहीं कि तुमको ये हर किसी को कोडिंग सीखना है। अब, अब आजकल तो हर कोई बचपन से ही कोडिंग सिखा रहे हैं लोगों को, लेकिन ज़रूरी नहीं कोडिंग करने से ही कुछ भला हो। बहुत सारी चीज़ें आप करो आप, और India इतना बड़ा कंट्री है कि आप जहाँ हाथ डालोगे वहाँ से आपको समृद्धि मिलेगी, लेकिन आप उसमें लगे रहो, वो एक दो दिन में नहीं होगा। तो अगर आप कोडिंग सीखना चाहते हो तो देयर इज़ अ जर्नी, आपको वो करना पड़ेगा। आप पहले नॉन मैथ्स बैकग्राउंड से आए हो तो थोड़ा सा एनालिटिकल एबिलिटी डेवलप करनी पड़ेगी, थोड़ा सीखना पड़ेगा।
हम्म।
हम भी चार पाँच दिन सिखाते हैं, देखो ऐसा वेरिएबल इसको बोलते हैं, लूप इसको बोलते हैं, इसको ऐसा करोगे तो ये होगा, इसको ऐसा करेंगे तो वो होगा। अब मान लो आपको कॉमन एक एग्जांपल देता हूँ, खाना बनाना सीख, कोडिंग इज लाइक खाना बनाना। पहले दिन जब आपको चाय बनानी मम्मी ने सिखाई थी कि बेटा दो कप लो, दो कप लिया आपने, दो फिजिकल कप्स, उसमें दो दोनों कप में पानी भरा, फिर एक कप दूध लो, वो तीसरा कप लिया आपने, उसमें एक कप दूध लिया, फिर एक काम करो पतीला रखो, गैस जलाओ, अब उसमें दो कप से पानी डालो, फिर दो चम्मच पत्ती डालो, फिर देखो बुलबुले आ रहे हैं, हाँ आ रहे हैं, अब उसमें दूध डालो, शक्कर तो नहीं डाली, नहीं अभी नहीं डाली, वो लास्ट में डालना है।
हम्म।
ये सीखने की प्रोसेस है। क्या आप अभी भी वैसा चाय बनाते हो? नहीं बनाते, हो गई ना प्रैक्टिस, इवॉल्व हो गए आप। लेकिन जब पहले दिन चाय बनानी थी तब वो प्रोसेस फॉलो करनी ही पड़ेगी, वो इरिटेटिंग भी है, लेकिन उससे आपकी क्लैरिटी बन गई कि हाँ इतना चाय में इतना पानी, इतना दूध, इतना शक्कर।
हम्म। स्टार्ट करने वाला प्रोसेस बड़ा हम्बलिंग होता है, फ्रस्ट्रेटिंग होता है, पर अगर लोग उसके थ्रू सर्वाइव कर सकते हैं तो सेकंड नेचर बन जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे अगर आप कुछ भी हो सकता है, अब आपके लिए टीचिंग ट्रेनिंग बड़ी नेचुरली आती होगी, लेकिन पहले आप भी लिख के जाते होगे कि आज ये पढ़ाना है, ये करना है, ये बोलना है, फिर अटकना भी होता हो जाता होगा।
हम्म हम्म
पर अब ऐसा होता है कि आप नेचुरली कोई भी वन लाइनर का भी मार सकते हो, लोगों को मोटिवेट कर सकते हो, ट्रेन कर सकते हो। It it I just think it generally gets easier. But लोगों की जो आपने पहले बोली ना प्रॉब्लम पता क्या होती है कि too many mentors, too many advices, self help junkie बन के इसका ट्विटर थ्रेड सेव कर लिया, इसका मोटिवेशनल वो सेव कर लिया, लेकिन एक्ट नहीं करा।
हम्म
मैंने तो ये भी देखा कई बार अगर आपको एक गोल पे काम करना है, सबसे बेस्ट ये होता है कि एक एक थॉट प्रोसेस पकड़ लिया, सोशल मीडिया डिलीट करो और करते रहो काम।
That can be one way, that can be one way, बिल्कुल।
तो um, अब आप लोगों को जैसे आप अपने इंस्टीट्यूट में ट्रेन करते हो या ऑनलाइन ट्रेन करते हो,
हम्म
कहीं ना कहीं एक इंडियन माइंडसेट तो होता है यार कि प्लेसमेंट प्लेसमेंट है क्या? Placement is a big like pain point right because they want to know कि हम कहीं किसी टीचर से सीख रहे हैं, कुछ कर रहे हैं will we get placed तो रियलिस्टिकली कोई इंसान प्लेसमेंट के लिए कैसे सॉल्व कर सकता है?
hmm
और वो भी क्योंकि बहुत सारे लोगों का सपना होता है कि मैं बाहर जाके रहूँ या मेरे बाहर के क्लाइंट से संपर्क मिले कि मैं ऐसे फ्रीलांसर्स होते हैं डिज़ाइन के बहुत सारे बोलते हैं कि यार डॉलर में कमाओ और आईएनआर में खर्च करो, ये कॉमन वो होती है। कोई इंसान उसके लिए कैसे ऑप्टिमाइज कर सकता है?
ओके सेम एग्जाम्पल मैं आता हूँ, वही शादी वाला एग्जाम्पल आपको अगर किसी लड़की से शादी करनी है, किसी कंपनी में सेलेक्ट होना है, पहले पता करो कि वो लड़की ढूंढ क्या रही है। बिल्कुल सिंपल अप्रोच है। Let's say I want to get placed in Google let's say Google की हायरिंग कैसे होती है?
हाँ।
आपको समझना पड़ेगा। गूगल अपने क्वेश्चंस क्या पूछता है? अब आप सी प्लस प्लस पढ़ के गूगल क्रैक नहीं कर सकते। उसके लिए बहुत कुछ और एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तो आपको, आप जेनेरिक मत बनो, आप स्पेशलिस्ट बनो। पहली चीज़ कि आपका क्लाइंट क्या चाह रहा है। अगर आप समोसे बेच रहे हो तो समोसे की दुकान कहाँ लगेगी, कितने समोसे पर लॉट बनेंगे, कितने लोग समोसे खाते हैं यहाँ पर।
हम्म।
बिल्कुल प्ले, प्लेसमेंट का गेम बहुत ही सिंपल है। हम भी ऐसे ही प्लेसमेंट लाते हैं।
हाँ जैसे कई बार क्या होता है आप किसी रोड पे होते हो और आप गलत जगह अपना ठेला लगा लो जहाँ गाड़ियाँ रुक नहीं सकती आपका बिजनेस नहीं चलेगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं चलेगा नहीं चलेगा। तो मोस्टली लोग गलत जगहों पर ही ठेला लगा के खड़े हुए हैं इस समय ठीक है? तो आपको करना यह है कि आपको पहली बात तो वो करना बंद कर देना है जो सब कर रहे हैं। आपको भीड़ का पार्ट नहीं बनना है। आपको चीज़ों को प्रीमियम तरीके से ढूंढना है कि भाई यहाँ तो सब जा रहे हैं। जैसे मैं अगर एग्जांपल दूँ, आज की डेट में अगर जावा की job Java Java is high demand high supply still it is high demand but very high supply अगर पचास जॉब अपॉर्चुनिटीज निकलेंगी तो पाँच हज़ार एप्लीकेशंस आ जाएंगी। पाँच हज़ार एप्लीकेशंस मतलब कंपटीशन है। कंपटीशन है मतलब नेगोशिएशन है। नेगोशिएशन है मतलब सैलरी नेगोशिएशन भी है।
हम्म।
तो फोकस वहाँ कीजिए जहाँ पर भीड़ कम हो, प्रीमियम ज़्यादा हो, नेगोशिएशन कम हो, तो सैलरी अपने आप बढ़ जाएगी। एक सिंपल सा तरीका, मतलब मैं बहुत ही लेमन तरीके से समझाता हूँ। आज जाओ, अगर आपको जैसे सेल्स फोर्स में Naukri ढूंढनी, सौ कंपनियों की लिस्ट बनाओ जिन्होंने पिछले छः महीने में हायर किया हुआ है। मतलब बिल्कुल ही लेमन अप्रोच कि आप छः महीने बाद जो बनने वाले हो वैसे व्यक्तियों को उन्होंने सौ कंपनियों की लिस्ट बनाओ। जाओ लिंक्डइन पे सौ लोगों को निकालो, मतलब बहुत ही बेसिक है।
हम्म।
और इसको इतने लोगों ने टेस्ट कर रखा है। There is one student of mine Suraj, आ, मेरे पास जब आया था उसको दो ईयर बैक लगे थे। बोले सर घर वाले भी आप गालियाँ दे रहे हैं कि दो साल ईयर बैक किए हो तुम, कैसे होगा सर?
हम्म।
मैंने कहा जो मैं बोलूँगा वो करोगे? बोले हाँ करूँगा सर। तो मैंने उसको ये अप्रोच बताई। He got placed and when he came with sweets, तो उसने मुझे बताया सर मैंने फोर्टी थ्री कंपनीज अप्लाई किए आपके कहने पे और मैंने किसी कंपनी का नाम नहीं सुन रहा था, कोई एम एन सी वेम एन सी कुछ कुछ नहीं था। मुझे सत्रह interview कॉल आए, सेवनटीन। और सर इसमें आपकी हेल्प नहीं लगी।
अब जो लोग मेरे पास आके कहते हैं सर आप हमारी Naukri लगवाने में मदद करोगे क्या? अरे तुम खुद कर सकते हो, ये तुम खुद कर सकते हो, मैं सिर्फ आपको रास्ता दिखा सकता हूँ, या हमारा जो थोड़ा बहुत ट्रस्ट है उससे कुछ कंपनीज आते हैं उसमें मैं आपको अपॉर्चुनिटी दिलवा सकता हूँ, दैट्स फाइन, वो कोई बड़ी चीज़ नहीं, ये आप खुद भी कर सकते हो। तो आपको फोकस बनाना है, आपको सब नहीं करना। और एक और मैं बात बोलता हूँ कि अगर सर्दी खांसी बुखार है तो केमिस्ट से सलाह लेके दवाई ले लो, लेकिन अगर ओपन हार्ट सर्जरी करानी है ना तो केमिस्ट से नहीं कराना।
हम्म।
कहने का मतलब ये है कि अगर आपको कुछ बड़ा करना है और बहुत क्रिटिकल स्टेज पर आप हो तो किसी भी लेमैन एडवाइज़र से सलाह मत लेना, वरना आप मुश्किल में पड़ जाओगे।
हम्म। करेक्ट।
और दुनिया में कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलती। ये एक बात, एक स्टेटमेंट लिख लो, याद कर लो। बिल्कुल
और कुछ इंडियंस को बहुत पेन पॉइंट होता है, हर चीज़ फ्री में चाहिए।
फ्री में सिर्फ पैसे की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैं पैसे की बात नहीं कर रहा हूँ। फ्री में अगर कोई चीज़ आपको फ्री दे रहा है तो वो बदले में आपका टाइम ले रहा है। There is something called as cost of unemployability, जो मैं अपने क्लास में निकाल के भी बताता हूँ। अगर आप महीने में सौ रुपया खर्चा करते हो लेट्स से, और अगर आपकी Naukri लग जाती तो आप सौ रुपये कमाते, तो आपका एक्चुअल लॉस उस महीने का दो सौ रुपये है, ठीक है।
हम्म।
और आप अगर एक साल तक बेरोजगार हैं रहे तो चौबीस सौ रुपये आपकी उस साल की कॉस्ट ऑफ अनएम्प्लॉयबिलिटी है। मतलब आपकी दो हज़ार रुपये की Naukri लग गई तो आप चार सौ के लॉस में हो।
हम्म।
ये गणित आप लगाओ तो इससे अच्छा है कि आप चार सौ रुपये पहले महीने में खर्च कर दो अगर आपके पास है, नहीं तो आप ऐसे रिसोर्सेज ढूंढो जो आपका टाइम ना वेस्ट करे। तो अभी चैलेंज ये मैं देख रहा हूँ लोगों को कि फ्री पढ़ना बुरा नहीं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि फ्री के साथ वैल्यू क्या आ रही है। Is is free structured, is free trustworthy, is free reachable? आप ऐसे डॉक्टर से इलाज कराओगे क्या कि हाँ भाई आप ऑनलाइन ओपन हार्ट सर्जरी कर लो, आप उस तक कभी पहुंच नहीं सकते, कुछ गड़बड़ हो गया उसको पकड़ नहीं सकते, वो कहीं एलियन कंट्री में बैठ के कुछ कर रहा है, कभी नहीं कराओगे आप। तो फिर आप अपना कैरियर क्यों इतना रिस्क में डाल रहे हो?
हम्म।
तो उस तरीके से सोचो। और अगर आप ठंडे दिमाग में सोचो कि लिखो चीज़ों को, रैंडमली मत करो, दोस्तों के साथ मिलके मत करो। लोग कहते हैं कि ग्रुप स्टडी करना चाहिए, मैं बिल्कुल अगेंस्ट हूँ ग्रुप स्टडी, बिल्कुल नहीं।
ग्रुप स्टडी कुछ होती ही नहीं है।
उसमें एक ही व्यक्ति नेता होता है जो पास होता है, बाकी सब फेल हो जाते हैं। तो ग्रुप स्टडी मत करो, इस चक्करों में मत पड़ो। आप अपने ऊपर विश्वास रखो, एक mentor को ही पकड़ो, उसको फॉलो करो, वो आपको सही रास्ता दिखाएगा। We are very fortunate to be born in this age of India. और अगर अब आप समृद्ध और सक्सेसफुल नहीं बने तो फिर कब बनोगे? मतलब this is the best time to be in India according to me.
As oppose to say an older generation जहाँ पे इंटरनेट नहीं था, इस तरह की जॉब्स नहीं थी, इस तरह का हंगर नहीं था वर्कफोर्स के अंदर कि कुछ भी काम कर लेंगे, बस हमें आगे बढ़ना है।
बिल्कुल। और हमारे पास एग्जाम्पल्स बहुत हैं।
हम्म।
और इवन अगर आप एक छोटे से छोटा करना चाहते हो, जैसे मेरे मेंटर कहते हैं कि आपको टॉप वन परसेंट में आना है बस, उसकी स्किल पकड़ लो आप।
हम्म।
जैसे अगर आपकी मैं स्किल देखूं और आपका जो काम है कि आपकी मेन स्किल है आप बहुत अच्छे सवाल पूछते हो, ये एक स्किल है। अगर आप ख़राब सवाल पूछोगे, हाँ भाई कुछ अपने बारे में बताइए, कैसे आप बड़े हुए, कहाँ से आए, that's not required, right?
और कोई इंसान यही बोलता है।
That's not required. तो आपके प्रोफेशन की स्किल क्या है? अच्छे सवाल पूछना, अच्छे लय में पूछना, वो आपकी स्किल है। आप उसमें प्रैक्टिस करते करते टॉप वन परसेंट पे पहुंच गए। आप जिस भी फील्ड में जाना चाहते हो, आप पता करो उसकी स्किल डिमांड क्या है।
करेक्ट।
जैसे एक और एग्जांपल मैं आपको बोलूं, there is one doctor in Pune who is specialized in stitching the the knee knee surgery में जो स्टिचेस लगते हैं उसके वो एक्सपर्ट हैं। He is one of the top ten doctors in India and he travels around the globe.
हम्म।
अब तो वो काफ़ी एजेड हो गए हैं। ही ही गोज नी सर्जरी में वो स्टिचेस लगा के takes the pay check and he leaves.
Hmm.
He don't do the whole surgery. तो आपने वो एक चीज़ में आप टॉप वन परसेंट में आ गए। तो आप सबकी पीएचडी मत करो ना। आप एक बार सिस्टम में एंटर, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो थोड़े एक्सपीरियंस्ड हो गए आप। लेट्स से आप प्रोग्रामर बन गए, आप ये क्लेम कर दो कि सर मैं किसी भी जावा एप्लीकेशन को किसी भी डेटाबेस से पंद्रह मिनट में कनेक्ट कर दूंगा, किसी भी जावा एप्लीकेशन को किसी भी डेटाबेस से पंद्रह मिनट में कनेक्ट कर दूंगा, लेकिन मैं उसके पाँच सौ डॉलर लूंगा सर। लाइन लगी होगी आपके घर के बाहर। कितने लोग हैं जो ये क्लेम करते हैं? वो सब नहीं कर रहे,
हम्म।
लेकिन एक काम में वो टॉप वन परसेंट में। तो ये भी एक तरीका है
इसलिए मेरे को ऐसा भी लगता है कि अब बहुत समय से एक नया नैरेटिव शुरू हुआ है कि स्पेशलिस्ट मत बनो, जनरलिस्ट बनो। जनरलिस्ट बनने का फ़ायदा है, लेकिन फिर आपको इवेंचुअली कभी ना कभी स्पेशलाइजेशन डिसाइड करनी पड़ती है as a sum of all your experiences. Because अब कोई जर्नलिस्ट है यार, what do you do? I am a developer. किस तरह का डेवलपर? एनी डेवलपर। तो आपको फिर बिकॉज आपकी क्लैरिटी नहीं, आपको कुछ भी जॉब मिल जाएगी। आप क्या करते हो? I am a speaker, what do you speak about? कुछ भी। But I am a speaker who trains corporates who are thirty five to forty in this specific role. तो वो जो पोजिशनिंग भी बनती है बहुत स्ट्रांग होती है। पर ये लोग चीज़ रियलाइज़ नहीं करते क्योंकि बहुत ऐसा लगता है कि यार हर चीज़ करके देख लेते हैं। हर चीज़ करनी चाहिए स्टार्टिंग में, है ना?
स्टार्टिंग में, बिल्कुल बिल्कुल। जर्नलिस्ट आप स्टार्ट में हो तो अच्छी बात है, आप भी एक्सप्लोरिंग माइंडसेट में होते हो, लेकिन अगर आप पैसा कमाना चाहते हो, सक्सेस दिखना चाहते हो, तो you need to be a specialist, there is no other.
Do you think, मतलब जब मैं आपका सारा आपके ऊपर रिसर्च कर रहा था, मैं इस बात से बड़ा सरप्राइज था कि अक्सर लोग पैसे कमाने के लिए बहुत ग्लैमरस इंडस्ट्रीज के पीछे भागते हैं जो सुनने में बड़ी अच्छी लगती है। जैसे किसी भी टाइप की मार्केटिंग जॉब सुनने में बड़ी अच्छी लगती है बिकॉज मार्केटिंग के अंदर एक क्रिएटिविटी दिखती है थोड़ी सी, थोड़े से फैंसी नंबर्स दिखते हैं, एड कैंपेन्स होते हैं, ठीक है। ये एक ग्लैमरस जॉब हो गई इस तरह से बात करने की, ठीक है। कंटेंट के अंदर बहुत सारी ऐसी जॉब्स होती हैं, इनफैक्ट इवन स्टार्टअप के अंदर प्रोडक्ट मैनेजर एक बड़ी ग्लैमरस जॉब होती है, ठीक है। तो अब देखने में तो एक you know बेसिकली आप क्या कर रहे हो, आप बोल रहे हो एक सीआरएम है, ठीक है, आप उसके अंदर डेवलपर बनो और आप पैसा ही पैसा कमाओ। ये जो इसका मतलब it's not something that you know, it's not like a Ferrari from the outside, on the inside is a Ferrari.
हम्म।
How do you make sure कि लोगों को ये भी आकर्षक करे, क्योंकि लोग तो फैंसी चीज़ों के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं।
एक हद तक नहीं भी करेगा, हो सकता है, क्योंकि जब तक आप, मैं उसका
जैसे आप इसके अंदर क्यों आए, क्योंकि मतलब you know आप कुछ और भी कर सकते हो।
वो एक्सीडेंटल कह सकते हो। अ, मैं एक बड़े कंपनी में काम करता था, I was team lead there, और अ, मुझे मौका मिलता था जो नए बच्चे आ रहे हैं, मतलब ग्रेजुएशन करके वो कंपनी में सेलेक्ट हुए, और मैं देखता था कि उनको मज़ा नहीं आ रहा है काम करने में, और वो जो तीन महीने की ट्रेनिंग जो वो करके आया उसमें उनको बिल्कुल मज़ा नहीं आया, दे वर बोर्ड।
हम्म।
कि बोले सर वो बहुत दिन भर बिठाते हैं, वो कोडिंग कराते हैं, एक कागज़ में लिख के देते हैं, टाइप करो, हम तो सर छः चार बजे तक करके ना हम भी फ्री हो जाते हैं। वो टीचर भी कहता है अब तुम लोग जाओ, हम भी जा रहे हैं, हमारा पर डे का पैसा तो सेट है। मुझे लगता था यार इसमें तो सबका लॉस है, मतलब मज़ा तो नहीं आ रहा, ना उनको मज़ा आ रहा है ना हमें मज़ा आ रहा है, तो क्या किया जाए।
हम्म।
तो I discuss this thing with my boss, बोला कि तुम क्या कर सकते हो, अब तुम पढ़ाओगे तो फिर से पढ़ा पढ़ाना पड़ेगा। मैं कहा वो मेरी जिम्मेदारी, छः बजे के बाद छः से नौ, छः बजे ऑफिस ख़त्म, नौ बजे तक इनको मैं रोकता हूँ। बोले ठीक है, रोक सके तो रोक लो। तो I picked up some people and I trained them कि चलो कुछ सीखते हैं, कुछ मज़ेदार करते हैं। और वो बोले, उनने ही खुद बच्चों ने बोला कि अगर ऐसा हमको वहाँ पढ़ाया होता ना तो आज हम कहीं और होते, मतलब नेक्स्ट लेवल पर होते।
हम्म।
तो आई डिस्कवर्ड कि अच्छा ये तो बढ़िया चीज़ है यार, इसमें मुझे भी मज़ा आ रहा है, मतलब मैं भी उस टाइम शादी भी नहीं हुई तो कोई वो लाइबिलिटी नहीं थी घर जल्दी जाने की, और पढ़ाते रहे लोगों को। फिर जब अपना काम शुरू किया तो पहले मैंने फूड इंडस्ट्री का सोचा था कि मैं फूड इंडस्ट्री जाऊंगा, मैं यूएस में रह के आया था, वहाँ मैंने फूड ट्रक कल्चर देखा था, लेकिन पैसे नहीं थे। तो फिर सोचा कि चलो एक काम करते हैं यार, पढ़ाते तो बनता है, लोग तारीफ़ भी करते हैं, चलो एक काम करते हैं, दो लोगों को पढ़ाते हैं। दोनों दिल्ली के थे आपके यहाँ के, और उनको पढ़ाया, उनसे कुछ पैसे लिए, चार्ज किया कि भाई दो महीने तक पढ़ाया। दोनों नॉन आईटी बैकग्राउंड के। एक का तो तुरंत सिलेक्शन हो गया, दूसरे का उसी की कंपनी में उस डोमेन में शिफ्ट हो गया वो जो हमने सिखाया था।
हम्म।
फिर समझ में आया नहीं आ रही है तो चल रहा है।
हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट हो गया एक तरह से।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
फिर पाँच छः महीने तक क्योंकि बिजनेस करना आता नहीं था तो क्लाइंट कैसे लेकर आना है वो नहीं पता था, पैसे नहीं थे। तो एक सोचा चलो कॉर्पोरेट ट्रेनिंग करते हैं। कॉर्पोरेट ट्रेनिंग एक ईजी है थिंग कि आप अच्छा पढ़ाते हो तो तो कॉल आया कि सर एक interview है एक कंपनी में, लेकिन सर मैं आपको पहले से वार्न कर दूं कि ये जो सर जो interview ले रहे हैं ये थोड़े से रूड हैं, वो चार पांच ट्रेनर को बहुत गंदा हड़का चुके हैं, तो आपकी प्रोफाइल हमने इसलिए कंसिडर की क्योंकि आप एक तो पैसे कम ले रहे हो और दूसरा आपका कोई रिकॉर्ड नहीं है पुराना, आप नए हो, तो वो आपके बारे में कुछ ज़्यादा ढूंढ नहीं पाएंगे। बैंगलोर की कंपनी थी। मैंने कहा ठीक है मैडम जी, अब अंधा क्या चाहे दो आंखें। Interview आया, hello hi I I this is Ajay from this company. Okay, मैंने कहा hi Ajay, this is Sudhanshu and I am a trainer and I teach this skill. Are you Sudhanshu Jain? I said yes. Sir you remember? Remember? अरे सर आपने मुझे वो पढ़ाया था दो साल पहले। मैं क्या interview लूँगा सर आपका, आप तो बताओ आप कब आ सकते हो, अगर आप पढ़ाओगे ना सर तो उद्धार ही हो जाएगा लोगों का। मुझे याद ना आए कौन। Then I realise कि there was a guy South India से आया था और शादी होने वाली थी और टेस्ट पास करना बहुत ज़रूरी था, अदरवाइज फायर। मैं उसको पढ़ाया था और बात जम गई। अब देखिए किस्मत की बात है ये। मैंने कहा ठीक है यार, thank you if you recognise me और thank you, क्या मैं क्या बोलूँ। तो then that lady called me कि सर कम से कम बीस interview हम करा चुके हैं इस आदमी के साथ, ये पहली बार है कि जो एम्प्लॉयर है वो एम्प्लॉय को सर बोल रहा है। मतलब एक और चीज़ सीखी मैंने कि अगर आप अच्छी नीयत से किसी के लिए कुछ करते हो ना तो वो बहुत कुछ बढ़ चढ़ के वापस आता है, बहुत कुछ बढ़ चढ़ के आता है। तो ये मन में एक फिर बन ही गया कि यार ये तो बड़े अच्छा काम है यार, ये तो पुण्य का काम है और पैसे भी मिल रहे हैं।
हम्म।
क्योंकि बिजनेस आदमी दो ही चीज़ों के लिए करता है, इम्पैक्ट एंड प्रॉफिट।
हम्म।
और प्रॉफिट तो बाय प्रोडक्ट है, अगर आप एक अच्छा इम्पैक्ट डाल सकोगे प्रॉफिट आएगा ही आएगा। और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही बताता हूँ, देखो इतनी वैल्यू क्रिएट करो कंपनी में कि अगर तुम नौकरी छोड़ के जाओ ना तो तुम्हारे एम्प्लॉयर पैर पकड़ ले तुम्हारे कि यार भाई तू मत जा यार, क्या चाहिए तू ये बता। इतनी वैल्यू क्रिएट करो। तो एक ये भी चीज़ है जो हम अपने स्टूडेंट्स को बताते हैं कि यार ये करना है तुमको, वो ब्लैकमेलिंग वाली जॉब नहीं करनी कि ये तुम इधर से उधर जंप कर रहे हो। And think of becoming an entrepreneur in five years. ये मैं अपने हर स्टूडेंट को बोलता हूँ कि तुम अगर मुझसे पढ़ के जा रहे हो ना तो तुम सिर्फ नौकरी करने के लिए नहीं जा रहे हो, हमें नौकरी देना है पाँच साल में, खुद की कंपनी खोलनी है, और भले दो लोगों की को रखो, कोई प्रॉब्लम नहीं।
हम्म।
ये एक ऐसा काम है आईटी इंडस्ट्री जो बहुत कम कैपिटल से स्टार्ट किया जा सकता है, बहुत कम जगह से स्टार्ट किया जा सकता है। दो लैपटॉप लगेंगे बस, दो दोस्त लगेंगे और शुरू हो जाओ। रेवेन्यू अच्छे से मिल, अच्छे मिलते हैं, आप अपने स्किल में अच्छे हो, आपकी भाषा अच्छी है, पूरी दुनिया India को देख रही है सर इस समय। तो अगर आप अच्छा कर सकते हो तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा, हमको ही बनाना है। तो ये बीज मैं बोने की कोशिश सब मैं करता हूँ कि यार चालू हो जाओ बस। और अगले दस पंद्रह साल में मेरे को कम से कम पाँच हज़ार कंपनीज देखनी है जहाँ पर मैं जाऊँ तो मुझे खाने के पैसे ना देने पड़े, एम्प्लॉयर मुझे खाना खिलाए।
तो Sudhanshu जी आप एक बात बताइए, लोग आपके काम को कहाँ फॉलो कर सकते हैं?
<laughs> मेरे काम को लिंक्डइन में फॉलो कर सकते हैं। हम हमारे फेसबुक में हमने कुछ ग्रुप्स बनाए हैं, मेरी टीम देखती है उसको। बहुत सारे हम फ्री सेशंस करते हैं कि आइए एक्सपीरियंस कीजिए इस तरह के, because what we do is we understand how a human brain thinks. We all thinks in images, either static images और moving images, right?
हम्म। Correct correct.
Most of us are visual thinkers. We are not auditory thinkers, और some of them are kinesthetic, but most of us are visual thinkers. तो कोई भी कठिन चीज़ जब हमारे सामने आती है तो हम उसको विजुअलाइज नहीं कर पाते, हम टेक्स्ट में नहीं सोचते।
हम्म।
coding तो टेक्स्ट में होती है, राइट? हम विजुअलाइज करते हैं कि हाँ यार ये इसका एनिमेशन बना के देखते हैं। हमारा पढ़ाने का प्रोसेस इसलिए इफेक्टिव है कि we teach using visual stories, और वो बहुत सारे लोगों ने देखा नहीं होता, बहुत सारे लोगों ने नहीं देखा। तो, तो using mind maps, using pictures, using doodles, right?
हम्म।
तो वो हम लोगों को दिखाते हैं, बोले अच्छा मल्टी टेनेंट आर्किटेक्चर इसको बोलते हैं, ये तो बड़ी मज़ेदार चीज़ है यार, ये तो बड़ा देखने में तो बड़ा खतरनाक लग रहा था, ये तो बहुत मज़ेदार है, तो मज़ा आ गया। तो मैं अपनी हर क्लास के लास्ट में एक चीज़ पूछता ज़रूर हूँ कि अगर सच में मज़ा आया हो ना तो टाइप करो चैट में मज़ा आ गया, क्योंकि मज़ा आना चाहिए। आप भी मज़े के लिए आए हो।
हाँ।
और सर इससे अच्छा नशा नहीं है कि आप किसी को पढ़ा सको। जब मैं अपनी क्लास में होता हूँ, अभी मुझे कुछ हेल्थ इश्यूज हुए पिछले साल फरवरी में, तो मैं ऑपरेशन टेबल पे था, तो डॉक्टर बोला कि जैन साहब बहुत दुआएं हैं आपके ऊपर, आप बच गए, रिकवर जल्दी होना है। मैंने कहा सर मेरी क्लास लगवा दो एक, मैं खड़ा हो जाऊंगा तुरंत। तो वो एक समझ लीजिए एक नशे की तरह है, और मुझे इतना मज़ा आता है पढ़ाने में, और अब वो धीरे धीरे ट्रांसफ़र हो रहा है तो स्टूडेंट को भी मज़ा आता है।
हम्म।
तो मैं अब हम लोगों तक पहुंच नहीं सकते, तो लोगों को बुलाते हैं आओ पढ़ो, पढ़ के देखो, मज़ा आए तो पढ़ो, नहीं कोई ज़रूरत नहीं, बहुत सारे लोग अच्छा कराते हैं, वहाँ से सीखो, लेकिन सीखो, सीखना इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
और गुरु को पकड़ के रखो, क्योंकि गुरु आसानी से मिलते नहीं, पकड़ के रखो।
करेक्ट। बहुत मेहनत लगती है सही बंदा, कंपैटिबल बंदा ढूंढने के लिए जो
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि आजकल सब गुरु है ना, चे, चेले कम है।
चेला वर्ड में थोड़ा बैड कॉनोटेशन भी होता है, ये थोड़ा वो वो जो पहले वाले ज़माने के अंदर गुरु चेला कल्चर था वो चेंज हो गया। चेला लोग डेरोगेटरी समझते हैं, लेकिन कोई अगर मैं I am sure कोई और वर्ड रिप्लेस हो जाए ना और वो गुरु और स्टूडेंट हो जाए तो लोग ज़रूर सीखेंगे।
बिल्कुल।
Because India के अंदर पहले वाले कल्चर के अंदर ऐसे ही होता था, वो पांडव और कौरव बैठ के सीखते ही थे वो लोग, क्योंकि उनको सीखना था, अगला योद्धा बनना था। एंड आई थिंक जो आप काम कर रहे हो बहुत बढ़िया, और आपका रुतबा, आपका जोश, uh, आपका बात करने का तरीका, इतने सारे चुटकुलों और एग्जाम्पल्स के साथ मुझे तो बहुत भाया। और मेरे को ये भी लगता है कि जो मैंने शायद पहले ऐसा देखा स्कूल में बहुत कम देखा, लेकिन अब जो नए ऑनलाइन टीचर उभर के आ रहे हैं ना, सबके सब पैशनेट हैं, सबके सब एकदम फनेटिक है पढ़ाने के लिए। चाहे वो खान सर हो गए, अलख पांडे हो गए, मेरे अपने आ, मैंने सीए की क्लासेस नहीं करी पर मैं मिलता रहता हूँ उनसे, नीरज सर है और अब आप हो गए हो, कि एक जो नया सेट ऑफ एजुकेटर्स आ रहा है India के अंदर, चाहे वो उसको कुछ भी लेके जा रहा है, वो फन, एंगेजिंग, कंपैशनेट, एंटरटेनिंग है।
बिल्कुल।
क्योंकि एक और बहुत बड़ी बात होती है, स्कूल में टीचर, स्कूल की टीचर बहुत बढ़िया थी, लेकिन जब आप अंडरपेड होते हो, आपको इतने बच्चों को संभालना वो नहीं होता। लेकिन जब आप खुद से इंडिपेंडेंटली बोल रहे हो कि मैं अपना टीचिंग एंटरप्राइज शुरू करूंगा, तो वो बहुत एक्साइटिंग चीज़ होती है और वो पर्सनैलिटी में भी दिखता है।
बिल्कुल बिल्कुल। और सर अभी क्या चक्कर क्या हो गया है कि हम सब स्कूल में बहुत पावरफुल थे, मेंटली बहुत पावरफुल थे और हर चीज़ करने का जोश था, लेकिन college में वो जोश धीरे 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 ठंडा होता गया और अब हम शॉर्टकट्स ढूंढते हैं।
हम्म।
तो मैं कभी कभी मजाक में कहता भी हूँ, अपने स्टूडेंट्स को भी कहता हूँ कि देखो I love you के बाद अगर कोई सबसे पॉपुलर थ्री वर्ड सेंटेंस है तो वह है हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी। सुनते ही साथ एकदम से चेहरा खिल जाता है, कोई डोपामाइन आपके दिमाग में जाता है। आ आप एक बात समझो कि अगर आपको कोई कह रहा है कि मैं आपको हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी दे दूंगा, क्या वो रेलिवेंट है? तो आप इस शॉर्टकट्स के फेरों में मत फंसो। मैं कभी नहीं कहता अपने स्टूडेंट से, देखो पढ़ोगे तो बनोगे, नहीं पढ़ोगे नहीं बनोगे, रो और रोना बंद कर दो।
हम्म।
तो दो तरह के एटीट्यूड्स की भी मैं बात करता हूँ कि एक है भिखारी एटीट्यूड, एक है शिकारी एटीट्यूड। जैसे आपने बोला ना चेला, चेला is a very wrong word, but actually according to me चेला is a very right word.
हाँ।
जब मैं अपने मेंटर्स की बात करता हूँ तो अगर मेरा मेंटर स्टेज पर खड़ा है, मैं उसकी क्लास में अगर सीट बढ़ गई, भर गई है ना, तो मैं ज़मीन में बैठ के पढ़ूंगा उसके। और मैंने किया भी है, दो दिन की कॉन्फ्रेंस में सीट्स भर गई थी, तो बोले Sudhanshu तुम आओगे कैसे? मैंने कहा सर मैं तो ज़मीन में बैठ जाऊँगा, आप खाली मेरे को अलाउ कर दो। And then I gave a lecture and I got a standing ovation कि यार how can somebody coming from a very small city और वो इतना अच्छा कर ले। तो even my teacher clapped for me, that was one of the proudest moments for me कि सर आपसे ही सीखा है। तो बाकी लोग आए मेरे पास कि क्या सीखा, हम भी तो तीन साल से हैं, वो आप बैठ सकते हो क्या नीचे? <laughs> तो वो थोड़ा चेला बनना ज़रूरी है, वो इम्पॉर्टेंट है।
हम्म।
और शॉर्टकट्स के फेरों में ना फंसो और थोड़ा अपना दिमाग लगाओ, आप में बहुत पावर है, बहुत पावर है। और ये college में आपके टीचर्स ने आपको डरा डरा के, I may be offending a lot of teachers, but देखो यार हमको लोगों को जगाना है, बुझाना नहीं है।
तो लोगों को इतना जगाओ कि वो कुछ बड़ा कर दें। और अगला जो यूनिकॉर्न डेकाकॉर्न है ना, सब हम बनाएंगे सर, है ना। अभी तो ऑस्कर वॉस्कर भी मिलने लगे हैं, है ना।
हाँ, आज ही मिला है। हाँ।
तो अब सब लोग हमारी तरफ देख रहे हैं कि यार ये ये क्या करेंगे इंडियंस। तो सिलिकॉन वैली तो है ही अपने यहाँ। मैं तो चाहता हूँ हर मेट्रो सिटी में, हर शहर में सिलिकॉन वैली खुले और उसमें कम से कम एक एक हज़ार स्टूडेंट्स मेरे हों।
हाँ।
So that is my thought कि कुछ बड़ा करेंगे और हमको ही करना है, और डर वर के नहीं करना, खुद को थोड़ा सा एक्सप्लोर करना है और दौड़ जाना है।
Awesome.
और फेल तो सब होते हैं, तो वो वाला जो गुड्डा होता है ना कि इसको बॉक्स करो तो नीचे गिरता है, फिर खड़ा हो जाता है, फिर खड़ा होता है, वैसा कुछ माइंडसेट बना दो, तू मेरे को गिरा ही नहीं सकता यार, कितनी बार गिराएगा।
हाँ, हाँ। और वो ज़रूरी है, अगर आप फेल नहीं करोगे और आपको एकदम पे सक्सेस मिल गई, आपको पता नहीं होगा कि, कि how hard it is earned.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
Sudhanshu ji, Sudhanshu ji, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you,
Thank you so much Dostcast पे आने के लिए।
thanks for having me.
और लोग आपका सारा काम फॉलो कर सकते हैं, लिंक्डइन पे जा सकते हैं, वेबसाइट चेकआउट कर सकते हैं। और किसी को अगर आईटी में स्विच करना है और सेल्स फोर्स सर्टिफिकेशन करनी है, आप और भी तीन चार तरह की चीज़ें अपने उस पर ऑफर करते हो, तो लोग चेकआउट कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम क्या है?
Premium learnings dot com.
Premium learnings dot com. तो ये था Dostcast with Sudhanshu Jain from Premium Learnings. मिलते हैं अगले एपिसोड में। Don't forget to subscribe. Bye bye, take care, sayonara, good bye.
Thank you.
Thank you. अच्छा रहा है ना, बहुत बढ़िया बढ़िया एनालिसिस मारते हो क्लासरूम के अंदर, ऐसे ही लोग समझते हैं, मतलब कि।
Actually क्या होता है?